Hello dear aspirant, welcome to EDUCATION with DB Sir। और आज से हम यूनिट 4 स्टार्ट करेंगे, यानी कि एजुकेशनल इवैल्यूएशंस और एजुकेशनल रिसर्च। पहले हम देखेंगे एजुकेशनल इवैल्यूएशंस। ये दो वीडियो में आएगा। पहला वीडियो में इवैल्यूएशंस, असेसमेंट, मेजरमेंट, ये सारा मेजरमेंट के स्केल वगैरह और सीसी वगैरह यहाँ पर आएगा। और दूसरे वीडियो में जो आएगा वो टूल्स वगैरह आएगा, और उसके साथ साथ जो वेरियस एस्पेक्ट होते हैं, रिलायबिलिटी हो गया, वैलिडिटी हो गया, आइटम एनालिसिस हो गया, ये सारा कुछ नेक्स्ट वीडियो में आएगा। ओके, और रिसर्च का भी हम दो वीडियो लाएंगे। रिसर्च में भी दो वीडियो आएगा, एक रिसर्च के चलते आएगा और एक स्टैटिस्टिक्स के चलते आएगा। तो इसी यूनिट का चार वीडियो टोटल आएगा। ओके, तो आज स्टार्ट करेंगे एजुकेशनल इवैल्यूएशंस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर ये भी है, क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं regarding various type of evaluations हो गया, स्केल हो गया, या फिर असेसमेंट के ऊपर हो गया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत ही ईजी में आप मार्क्स स्कोर कर पाओगे, क्योंकि तो इस चैप्टर में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं, सिर्फ आपका फंडामेंटल क्लियर होगा तो आप सारे क्वेश्चंस को कर पाओगे। इतना ज़्यादा डीप क्वेश्चंस पूछ ही नहीं रहा है, वेरी माइन्यूट लेवल का क्वेश्चंस पूछ रहा है। जैसे 2021 में पूछा था इवैल्यूएशंस क्या है, ऐसे करके बेसिक लेवल का क्वेश्चंस पूछता है। तो आपको बस फंडामेंटल ही क्लियर होना चाहिए, आप सभी क्वेश्चंस को कर पाओगे। तो बहुत कुछ इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा, देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले दो सूचनाएं। अगर आपको फ्री क्लासेस चाहिए रिगार्डिंग SSB प्रिपरेशंस या फिर नेट प्रिपरेशंस, तो आप हमारे एजुकेशन चैनल जो कि है EDUCATION with DB Sir, इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। या फिर आप हमारे एक Telegram Channel है SSB odisha education, यहाँ पर हमारे सारे पीडीएफ वगैरह शेयर किया जाता है, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो, जो कि हमारे यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में है या फिर यूट्यूब पेज में है। ओके, तो हम स्टार्ट करेंगे educational evaluation. So what is educational evaluation? Educational evaluations वह प्रोसेस है जहां पर हम various educational tools and techniques का यूज कर रहे हैं इन एजुकेशनल सेटिंग, एजुकेशन में यूज कर रहे हैं, एजुकेशनल फील्ड में यूज कर रहे हैं for the purpose of betterment of education. Education को बेटर करने के लिए, स्टूडेंट को डेवलप करने के लिए, एजुकेशन प्रोसेस को बेटर करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, जो टूल्स एंड टेक्निक का यूज कर रहे हैं उस प्रोसेस को कहा जा रहा है एजुकेशनल इवैल्यूएशंस। इसके साथ साथ एजुकेशनल इवैल्यूएशंस क्या करेगा, स्टूडेंट्स का जो बिहेवियर इवॉल्व हो रहा है ड्यूरिंग the academic career, इसको वो कितना एक्वायर किया है, इसका भी क्या करेगा, इसका भी वो एनालिसिस करेगा। ओके, फाइनली अगर हम कहना चाहे तो जो सिस्टम ने लर्निंग गोल डिटरमाइन किया है, हमने जो डिजायर किया है अचीव करने के लिए, इसको वो इंश्योर करेगा, वेदर it is fulfil और नॉट, कहाँ गैप रह रहा है, ये सारा कुछ कौन डिस्कस करेगा, एजुकेशनल इवैल्यूएशंस फाइंड आउट करने की कोशिश करेगा या फिर डिस्कस करेगा। तो जो मेजर कॉन्सेप्ट आता है मेजरमेंट, असेसमेंट और इवैल्यूएशंस, इसके ऊपर तो एक दो क्वेश्चंस हरदम आते ही आते हैं, इस तीनों को अच्छे से आप याद कर लो। ओके, तो मेजरमेंट क्या है, असेसमेंट क्या है, इवैल्यूएशन क्या है, इस तीनों को जानने से पहले हमको जानना पड़ेगा टेस्ट क्या है। टेस्ट वो मेजरिंग टूल है जिसके द्वारा हम बच्चों के नॉलेज लेवल को जानते हैं, बच्चे कितना नॉलेज गेन कर पाए हैं उसको जानने का विधि है टेस्ट। ओके, ये ज़्यादातर किया जाता है सीरीज ऑफ क्वेश्चंस के साथ। और टेस्ट का रिजल्ट क्या है, टेस्ट करने के बाद हम क्या करते हैं, उनको कुछ स्कोर असाइन करते हैं। ओके, स्कोर असाइन करते हैं या फिर आप कह सकते हो मार्क असाइन करते हैं। जो मार्क असाइन किया जा रहा है वो क्या है, वो क्वांटिटेटिव वे में मेजर किया जा रहा है। ओके, जो क्वांटिटेटिव वे में हम उसका परफॉर्मेंस को देना चाह रहे हैं वही हो गया measurement. Measurement is nothing but quantitative description of one performance. हम बच्चों के परफॉर्मेंस को क्वांटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, एक नंबर के द्वारा रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, यही तो मेजरमेंट है। आप नंबर के द्वारा, मार्क्स के द्वारा उसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हो। जैसे कि हम बच्चों के हाइट मापते हैं, बच्चों की वेट मापते हैं, वो क्या करते हैं, हम एक नंबर के द्वारा उसे रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। इसी को ही कहा जाता है measurement. Okay, measurement is all about numbers. Numbers ही है, क्वांटिफाई करने की हम कोशिश कर रहे हैं। ओके, न्यूमेरिकल स्टैंडर्ड के द्वारा हम रिकॉर्डिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, न्यूमेरिकल स्टैंडर्ड के द्वारा उसको कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। This is what is all about measurement. Measurement में क्वेश्चंस होता है क्या, हाउ मच, कितना है, क्योंकि इसको हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं, नंबर के द्वारा डिफाइन कर रहे हैं। हाउ मच क्वेश्चंस जहां आएगा वो होगा मेजरमेंट। जैसे कि एग्जाम्पल में भी दिया गया है, रमन 93 मार्क्स लाया है मैथमेटिक्स में, यानी कि ये क्या है, ये मेजरमेंट का एग्जाम्पल है। तो मेजरमेंट का कुछ फेमस डेफिनेशंस भी देख लेते हैं जो कि निको ने दिया है। तो निको क्या कहते हैं, measurement is a process of assigning numbers. Numbers देने की ये विधि है, नंबर्स देने की विधि है। जब हम बच्चों की टैलेंट को या फिर गेन नॉलेज को नंबर के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं वही है मेजरमेंट, वही है मेजरमेंट। तो पहले हमने टेस्ट किया, टेस्ट के बाद नंबर दिया, नंबर दिया यानी कि मेजरमेंट हो गया। ओके, लेकिन मेजरमेंट में एक प्रॉब्लम है। मेजरमेंट सिर्फ क्या कर रहा है, सिर्फ नंबर असाइन कर रहा है, सिर्फ नंबर असाइन कर रहा है, लेकिन वो कितना क्वालिटी में चेंज हो रहा है वो कह नहीं पा रहा है। ओवरऑल एस्पेक्ट को वो कह ही नहीं पा रहा है। ओवरऑल एस्पेक्ट को कौन बताएगा, ये बताएगा, असेसमेंट बताएगा। जैसे कि कोई बच्चा है, कोई बच्चा है और उसने जो ईयर एंड एग्जाम हुआ है, ईयर एंड एग्जाम हुआ है वहाँ पर मार्क्स लाया है, मैथ में 50 में से 49 लाया है, हिंदी में 50 में से 48 लाया है, ओके, सोशल साइंस में 50 में से 45 लाया है। ऐसे करके सारे सब्जेक्ट का दिया गया है। तो ये जो दिया गया है ये सारे के सारे मेजरमेंट है, मेजरमेंट है, मेजरमेंट है। ये कैसे दिया गया है, टेस्ट के द्वारा दिया गया है। तो टेस्ट और मेजरमेंट दोनों हो चुके हैं, लेकिन अब हम असेसमेंट करेंगे।
हम देखेंगे कि बच्चा का कौन सा रिलेटिव पोजीशंस है। हमने जब सभी बच्चों को कंपेयर किया और देखा कि वो बच्चा फर्स्ट में आ रहा है, तो हमने क्या किया, जो लिस्ट बनाया उसका नाम पहले दे दिया। ये क्या है, ये हम ओवरऑल कंपेयर करके कंपेयर करके जो इन्फॉर्मेशंस दे रहे हैं यही असेसमेंट है। असेसमेंट माना comparison of two or more sets of information to give a better judgement और to give a better value. Okay, हम हम क्या कर रहे हैं, बेटर जजमेंट देने की कोशिश कर रहे हैं या फिर बेटर वैल्यू देने की कोशिश कर रहे हैं सारों को कंपेयर करके, यही असेसमेंट है। तो इटामोलॉजिकल कॉन्सेप्ट के आकार से हम देखेंगे तो ये लैटिन वर्ड एसिडर से आया है। एसिडर का मतलब हो क्या, टू सीट बिसाइड या फिर टू असिस्ट द जज, जज को असिस्ट करना to a better judgement. Better judgement के लिए जो असिस्ट करता है वही असाइनमेंट है। ओके, तो असेसमेंट क्या हो गया, असेसमेंट वो मेथड हो गया जिसके द्वारा बच्चे कितना नॉलेज पोजेस कर रहे हैं, अभी कहाँ खड़े हैं, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो असेसमेंट के चलते हम क्या करेंगे, गैदरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन करेंगे, जो गैदर हुआ है उस, उसको सिंथेसाइज करेंगे और उसके साथ साथ बच्चे का स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेसेस क्या है, उसको भी डॉक्यूमेंट करेंगे। यानी कि ये क्या कर रहा है, असेसमेंट के द्वारा हम बच्चे की स्थिति को भी जान रहे हैं, बच्चे की स्ट्रेंथ को भी जान रहे हैं, बच्चे की वीकनेसेस को भी जान रहे हैं, उसको इम्प्रूव करने के लिए भी फीडबैक दे रहे हैं, उसको बेटर करने के लिए भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट उसको दे रहे हैं। यही है असेसमेंट। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो एक बड़ी स्टेटमेंट है, ये क्या बता रहा है, all test are assessment but not all assessment are test. सभी टेस्ट असेसमेंट है लेकिन सभी असेसमेंट टेस्ट नहीं है। सभी टेस्ट तो असेसमेंट है क्योंकि हम असेस करने की कोशिश कर रहे हैं थ्रू टेस्ट, लेकिन सभी असेसमेंट टेस्ट नहीं है क्योंकि टेस्ट बहुत ही नेरो है, असेसमेंट टेस्ट से बहुत बड़ा है। ओके, तो फिर उसका फेमस डेफिनेशंस वगैरह भी देख लेते हैं। असेसमेंट क्या है, assessment collection of relevant information है जिसके द्वारा हम बेटर डिसीजन लेंगे। बेटर डिसीजन लेने के लिए हम जो रेलेवेंट इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं इसको ही कहा जाएगा असेसमेंट। यानी कि हम सभी के मार्क्स को कलेक्ट करके सभी को कंपेयर करके अभी हम उसका पोजीशन बताएंगे कि क्लास में उसका पोजीशंस क्या है या फिर ये एग्जाम में इसका पोजीशंस क्या है, यही बताएगा assessment. Okay, assessment refers to a series of measures. यहाँ पर एक मेजरमेंट नहीं हो रहा है, बहुत सारे मेजरमेंट हो रहे हैं। ये सीरीज ऑफ मेजरमेंट है जिसके द्वारा बच्चों के कॉम्प्लेक्स एट्रीब्यूट्स को हम जान सकते हैं, उसको गैदर कर सकते हैं, उसको इंटरप्रीट कर सकते हैं और लास्ट में उसका लेवल को हम बता सकते हैं कि कौन से लेवल तक वो पहुंचा है। ये कहना है ब्राउन का। ओके, तो फिर लास्ट कॉन्सेप्ट आ गया इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन को समझने के लिए पूरी प्रोसेस को आपको समझना पड़ेगा। पहले हमने टेस्ट किया, टेस्ट के बाद हमने एक स्कोर दिया, स्कोर एक न्यूमेरिकल स्कोर था, इसीलिए इसको हमने कहा मेजरमेंट। मेजरमेंट सिर्फ एक नंबर दिया था, लेकिन उसको हम ओवरऑल कंपेयर करके क्या किया, कंपेयर करके उसको बेटर प्लेस का कैलकुलेशन किया, तो ये हो गया असेसमेंट। अब क्या होगा, उस असेसमेंट के आधार पे हम क्या करेंगे, एक वैल्यू जजमेंट करेंगे, कितना बेहतर हुआ, कितना बेहतर नहीं हुआ, कितना आगे बढ़ा, कितना रह गया, ये सारे को जो डिफाइन करेगा वो हो जाएगा evaluations. Evaluations, okay, evaluations is nothing but value judgement. Value judgement, आप वैल्यू जजमेंट दे रहे हो रिगार्डिंग ये इंफॉर्मेशंस को दे के, ये इंफॉर्मेशंस को दे के अगर आप एक बेटर वैल्यू जजमेंट दे पा रहे हो तो वही होगा इवैल्यूएशंस। तो इवैल्यूएशंस क्या करेगा, क्रिटिकली एनालाइज करेगा, एग्जामाइन करेगा। तो इवैल्यूएशंस में क्या-क्या हो रहा है, इवैल्यूएशंस में ये सारा कुछ होगा, जैसे कि हम कलेक्शंस कर रहे थे, एनालिसिस कर रहे थे सारे इंफॉर्मेशंस का, ये सब कुछ यहाँ पर होगा। ओके, इवैल्यूएशंस का जो सबसे हाईलाइटेड पॉइंट है, यहाँ पर बेटर जजमेंट दिया जाएगा, बेटर वैल्यू जजमेंट दिया जाएगा, और ये जजमेंट हमको इफेक्टिवनेस को इम्प्रूव करने में काम आता है। ओके, तो कुछ फेमस डेफिनेशंस देख लेते हैं, बड़े-बड़े थिंकर्स ने क्या कहा है रिगार्डिंग इवैल्यूएशंस। ओके, तो स्क्रीवेन क्या कहते हैं, स्क्रीवेन कहते हैं इवैल्यूएशंस वह प्रोसेस है जहां पर हम बच्चों की मेरिट हो गया, वर्थ हो गया या फिर सिग्निफिकेंस निकालते हैं, यानी कि वैल्यू निकालते हैं, इफेक्टिवनेस निकालते हैं। ये एक प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट है, ये कहना है स्क्रीफेन का। फिर बीबी क्या कहते हैं, बीबी कहते हैं इवैल्यूएशन एक सिस्टमेटिक कलेक्शंस ऑफ इंफॉर्मेशन है या फिर उसका बेटर इंटरप्रिटेशन है, इंटरप्रिटेशन है जिसके द्वारा हम क्या कर रहे हैं, जजमेंट दे रहे हैं, एक बेटर वैल्यू जजमेंट दे रहे हैं। तो इवैल्यूएशंस प्रोसेस का चार की एलिमेंट्स होता है, जैसे कि सिस्टमेटिक कलेक्शंस ऑफ एविडेंस। पहले तो हमको सिस्टमेटिक कलेक्शंस ऑफ एविडेंस करना पड़ता है, सिस्टमेटिक डाटा कलेक्शंस करना पड़ता है, उसको बेटर वे में इंटरप्रीट करना पड़ता है और उसी के आधार पे हमको एक बेटर जजमेंट देना पड़ता है, जिसको हम वैल्यू जजमेंट कह रहे हैं। और लास्ट में एक व्यू ऑफ एक्शंस भी देना पड़ता है। ये चारों रहता है की एलिमेंट ऑफ इवैल्यूएशंस। ओके, तो जब एग्जाम में क्वेश्चंस आता है मेजरमेंट, असेसमेंट और इवैल्यूएशन सारे एक जैसे लगने लगते हैं, तो अच्छे से इनको समझना है क्या है डिफरेंस, क्या है सिमिलैरिटी, वो सारे को अगर आप अच्छे से समझे होंगे तो सारे क्वेश्चंस को आप कर पाओगे। ओके, तो पहले हमने क्या किया, पहले हमने टेस्ट किया। ओके, टेस्ट से हमने कुछ स्कोर दिया, या फिर क्वांटिफाई किया, क्वांटिफाई किया तो वो हो गया मेजरमेंट, मेजरमेंट। लेकिन मेजरमेंट में सिर्फ स्कोर था, उस मेजरमेंट को हमने ओवरऑल कंपेयर किया, ओवरऑल कंपेयर करके एक रिलेटिव पोजीशन दिया, रिलेटिव पोजीशन को एसेस किया, इसीलिए ये हो गया असेसमेंट, ये इससे बड़ा हो गया। और असेसमेंट करने के बाद हमने क्या किया, उसका वैल्यू जजमेंट दिया कि ये इसमें बेहतर है, ये इसमें थोड़ा वीक है, ये करके जो हमने वैल्यू जजमेंट दिया ये हो गया इवैल्यूएशंस। तो किसके अंदर कौन आ रहा है, टेस्ट, टेस्ट के ऊपर मेजरमेंट, मेजरमेंट के ऊपर असेसमेंट, असेसमेंट के ऊपर इवैल्यूएशंस आ रहा है। ओके, इसके चलते भी हम इसको और बेटर वे में समझ सकते हैं। इवैल्यूएशंस क्या है, जो मेजरमेंट हमने किया है, जो क्वांटिटेटिव डिस्क्रिप्शंस हमने किया है, उसमें अगर हमने वैल्यू जजमेंट कर दिया तो वो हो जाएगा इवैल्यूएशंस। यानी कि कोई बच्चा 100 में से 99 लाया है, 99 एक क्या है, एक मेजरमेंट है, लेकिन हमने इसको कैसे डिफाइन किया ना, ये बच्चा मैथमेटिक्स में बेहतर है, बेटर कर रहा है, बेस्ट कर रहा है, ऐसे करके जो हमने वैल्यू जजमेंट दे दिया, ये क्या हो गया, ये हो गया इवैल्यूएशंस, ये हो गया इवैल्यूएशंस। लेकिन असेसमेंट से भी हम इसको डिफाइन कर सकते हैं इवैल्यूएशंस को। जो हमने असेसमेंट किया या फिर क्वालिटेटिव डिस्क्रिप्शन किया, उससे भी हमने अगर वैल्यू जजमेंट प्लस कर दिया तो वो भी हो जाएगा इवैल्यूएशंस। जो 99 मार्क्स लाया है उसको हमने देखा कि पहले जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें वो 90 मार्क्स लाया था, दूसरे एग्ज़ाम या फिर फाइनल एग्ज़ाम में वो बच्चा 99 लाया है। तो हमने क्या किया, हमने बेटर असेसमेंट के चलते हमने उसको कहा कि बच्चा रिलेटिवली इम्प्रूव्ड हुआ है, बच्चा रिलेटिवली इम्प्रूव्ड हुआ है, ये क्या है, ये असेसमेंट है। हमने कंपेयर कर दिया खुद के स्कोर से, पिछले स्कोर से हमने कंपेयर कर दिया। असेसमेंट में आप ऐसे सोच सकते हो कि यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है या फिर सारे क्लास के कंपेयर हो रहा है या फिर खुद का कंपेयर हो रहा है। तो ये क्या किया हमने, कंपेयर करके बेटर एसेस करने की कोशिश किया कि बच्चा इंप्रूव हो रहा है या इंप्रूव नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर असेसमेंट किया, लेकिन यहाँ पर भी हम कुछ वैल्यू जजमेंट अगर दे दे, बच्चा बेटर कर रहा है, बच्चा ये कर रहा है, ऐसे करके अगर हमने वैल्यू जजमेंट कर दिया तो ये हो जाएगा इवैल्यूएशंस। तो जस्ट महीन सी ही डिफरेंस है इन तीनों में। यहाँ पर क्वांटिटेटिव डिस्क्रिप्शन था, यहाँ पर क्वांटिटेटिव के साथ वैल्यू जजमेंट कर दिया तो इवैल्यूएशंस हो गया। यहाँ पर क्वालिटेटिव डिस्क्रिप्शन था, यहाँ पर वैल्यू जजमेंट कर दिया तो ये भी इवैल्यूएशंस हो गया। ऐसे भी आप याद कर सकते हो। ओके, तो फिर हो गया स्केल ऑफ मेजरमेंट। इसके ऊपर तो क्वेश्चंस आते ही आते हैं, इसको अच्छे से याद कर लो। स्केल ऑफ मेजरमेंट के ऊपर जो सबसे ज़्यादा काम किया हुआ है वो है स्टेनली स्मिथ स्टीवन। तो स्केल ऑफ मेजरमेंट में एक वर्ड आ रहा है स्केल। What is scale, वो पहले हम डिफाइन कर देते हैं और उसको मेजर करने की विधियां भी आगे चल के देखेंगे। तो स्केल क्या है, स्मिथ कहते हैं scale always refer to measurement. जो हम मेजर कर रहे हैं, मेजर करने के चक्कर में जो हम स्कोर दे रहे हैं, किसी भी चीज़ को जब हम मेजर कर रहे हैं उसको एक नंबर के द्वारा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसको किसी भी सिंबल के द्वारा, सेट के द्वारा, न्यूमेरिकल के द्वारा जब हम इसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, असाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, यही है स्केल, यही है स्केल। तो क्या है ये स्केल का प्रॉपर्टीज? ये स्केल का चार मुख्यतः प्रॉपर्टीज होते हैं और इसी के इर्द गिर्द ही स्टीवेंसन का जो थ्योरी है ये घूमेगा। ओके, तो चार प्रॉपर्टीज क्या है, ये प्रॉपर्टीज भी क्वेश्चंस आए हैं, इसको भी अच्छे से याद कर लो। पहला जो प्रॉपर्टीज है वो है आइडेंटिटी, दूसरा मैग्नीट्यूड, तीसरा इक्वल इंटरवल और चौथा है एब्सोल्यूट जीरो। आइडेंटिटी का मतलब क्या है? आइडेंटिटी का मतलब है जो वैल्यू हम असाइन कर रहे हैं वो यूनिक होगा, उसका मीनिंग यूनिक होगा। सपोज आप मैथमेटिक्स में किसी बच्चे को मार्क्स असाइन कर रहे हो 40 मार्क्स, 40 एक यूनिक नंबर है। उस बच्चे का टैलेंट को मैथमेटिक्स में कौन बता रहा है? ये बता रहा है, ये यूनिक मार्क्स बता रहा है। तो ये यूनिक मीनिंग बताएगा मेजरमेंट का। ओके, तो ये जो यूनिक मार्क बता रहा है, यूनिक मेजरमेंट हमको दे रहा है, यही है आइडेंटिटी, यही है आइडेंटिटी। फिर दूसरा हो गया मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड क्या करेगा? मैग्नीट्यूड वह वैल्यू है जो कि हमको एक ऑर्डर रिलेशनशिप बताने की कोशिश करेगा। ओके, इसको कोई कोई कहते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ मोरनेस। मैग्नीट्यूड क्या है? कोई बच्चा 40 लाया है, कोई बच्चा 42 लाया है, तो हम क्या कर रहे हैं, ये कम है ये ज़्यादा है, हम क्वांटिफाई करके हम कंपेयर कर पा रहे हैं कौन मोर है कौन लेस है, ये हम क्लियर कट बता पा रहे हैं। यही है मैग्नीट्यूड, यही है मैग्नीट्यूड। लेकिन यहाँ पर देखो इक्वल इंटरवल, इक्वल इंटरवल का मतलब क्या है? इक्वल इंटरवल स्केल का वो प्रॉपर्टी है जहां पर आप देखोगे जो डिफरेंसेस है बिटवीन एनी टू, कोई भी दो पॉइंट्स का जो हम डिफरेंस लाएंगे वो डिफरेंस अगर सेम हो रहा है, वो डिफरेंस अगर इक्वल हो रहा है तो उसको हम कहेंगे इक्वल इंटरवल्स। सभी में इक्वल इंटरवल्स नहीं होते, सभी स्केल में इक्वल इंटरवल्स नहीं होते, लेकिन ये प्रॉपर्टीज है स्केल का। अगर आप तुलना करोगे जैसे कि वेट हो गया, ओके, वेट में आप देखोगे 10 केजी वाला और 12 केजी वाला में जो डिफरेंस है, 20 केजी वाला और 22 केजी वाला में जो डिफरेंस है वो सेम है, वो सेम है। यहाँ का डिफरेंस 2 है, यहाँ का डिफरेंस भी 2 है। यहाँ पर देखो वेट क्या है, वेट ऐसा स्केल है जहाँ पर इक्वल इंटरवल रहता है, इक्वल इंटरवल रहता है। लेकिन पोजीशन में आप देखो, पोजीशन में अगर आप देखो कि first position, second position, third position, यहाँ पर अगर फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन और सेकंड पोजीशन, थर्ड पोजीशन को आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पर इक्वल इंटरवल नहीं आएगा। आपको लग रहा होगा कि ये दोनों पोजीशन में तो एक पोजीशन का डिफरेंस है, ये दोनों पोजीशन में तो एक पोजीशन का डिफरेंस है, लेकिन जो फर्स्ट पोजीशन आया है, सपोज ये 90% ला के फर्स्ट पोजीशन हुआ है, सेकेंड वाला 89% ला के सेकेंड पोजीशन एक्वायर किया है, लेकिन थर्ड वाला सपोज इसने 80% लाया है, तो आप ऐसे नहीं कह सकते 90%, 89% और 80% यहाँ का इक्वल इंटरवल है, यहाँ का इक्वल इंटरवल है, ऐसे आप कह ही नहीं सकते। तो ये क्या है, ये एग्जाम्पल है, यहाँ पर इक्वल इंटरवल नहीं है। तो इक्वल इंटरवल वो प्रॉपर्टीज है जो कोई भी दो पॉइंट का डिफरेंस को सेम बताएगा, सेम बताएगा। ये आगे चल के जब हम इंटरवल स्केल पढ़ेंगे वहां पर आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। ओके, फिर जो लास्ट प्रॉपर्टीज है वो है एब्सोल्यूट जीरो। एब्सोल्यूट जीरो का मतलब क्या है, एब्सोल्यूट जीरो का मतलब है zero means zero, zero means zero, ऐसे कहना ये है एब्सोल्यूट जीरो, यानी कि कहाँ पर कुछ नहीं है बोल पाना, यही है वास्तव में एब्सोल्यूट जीरो। हम जब मेजर करते हैं कुछ कुछ जगह में ऐसा भी परिस्थिति आता है जहाँ पर कुछ होता ही नहीं है, वहाँ पर आप अगर कह पाओ कि कुछ है ही नहीं तो वो है absolute zero. Absolute zero, suppose किसका आपने पॉकेट को चेक किया, उसके पॉकेट में कोई भी पैसा नहीं है, तो आप क्या कहोगे, उसके पॉकेट में जीरो मनी है। ये क्या है, ये एब्सोल्यूट जीरो है, एब्सोल्यूट जीरो है। लेकिन कुछ स्केल ऐसा भी होता है जहां पर आप जीरो कह ही नहीं सकते, जीरो है ही नहीं, वहां पर आप जीरो कह ही नहीं सकते। कोई बच्चा, कोई बच्चा मैथ में जीरो लाया है, कोई बच्चा मैथ में जीरो लाया है, तो आप कह ही नहीं सकते कि बच्चा का मैथ में कोई ही नॉलेज नहीं है, जीरो नॉलेज है, ऐसे आप कह ही नहीं सकते। किसी बच्चे का आईक्यू टेस्ट आपने किया, आईक्यू टेस्ट का सभी क्वेश्चंस में वो फेल हो गया, तो आप ऐसे कह ही नहीं सकते कि बच्चे का आईक्यू जीरो है, आप कह ही नहीं सकते, कह ही नहीं सकते। तो ये क्या है, ये बता रहा है कि कहीं कहीं जगह पर आप एब्सोल्यूट जीरो को देख ही नहीं पाओगे, इसीलिए इसको कहा जाता है arbitrary zero, arbitrary zero. Okay, arbitrary zero, zero degree temperature जैसे होता है, जीरो डिग्री का मतलब यहाँ पर lowest temperature, lowest temperature, temperature fall कर रहा है, लो लेवल पर जा रहा है, यही है जीरो डिग्री। जीरो डिग्री का मतलब टेम्परेचर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, नथिंग टेम्परेचर नहीं है। तो, तो एब्सोल्यूट जीरो का मतलब क्या हो गया, एब्सोल्यूट जीरो का मतलब हो गया नॉन इज एग्जिस्ट। ओके, तो ये भी आप अच्छे से समझ पाओगे जब हम रेशियो स्केल पढ़ेंगे। ओके, फिर है level of scale of measurement, इसके ऊपर तो एक दो क्वेश्चंस हर बार आते ही आते हैं। स्टीवन क्या करते हैं, स्टीवन उनका टाइपोलॉजी दिया है इसी के ऊपर, और उसका टाइटल क्या था, उसका टाइटल था on the theory of scale of measurement, जो कि 1946 में पब्लिश्ड हुआ था। ये बहुत ही फेमस है, इसको भी आप याद कर लो, ये डायरेक्ट भी क्वेश्चंस किस किस बार दे देते हैं। और स्टीवेंसन क्लेम करती है कि मेजरमेंट चार तरह के स्केल के ऊपर डिपेंड करता है, चार तरह की स्केल हम यूज करते हैं, नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और रेशियो। ये चारों को अच्छे से समझ लो, नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और रेशियो। नॉमिनल जैसे है नेमिंग, ऑर्डिनल जैसे है रैंकिंग, इंटरवल जैसे है इक्वल इंटरवल, और रेशियो हो गया सबसे हाईएस्ट लेवल ऑफ स्केल। सबसे हाईएस्ट लेवल ऑफ स्केल कौन सा है, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ देता है, या फिर इसका निक नेम को लेके भी क्वेश्चंस पूछ देता है। अच्छे से इनको याद कर लो, अच्छे से इसको समझ लो। नेट में भी क्वेश्चंस आते ही आते हैं, SSB में भी क्वेश्चंस आते ही आते हैं, हर टीचिंग एग्जाम में एक दो क्वेश्चंस इसी के ऊपर आते ही आते हैं। अगर आप रिसर्च स्टूडेंट भी हो तो रिसर्च करने वाले हो तो रिसर्च एप्टीट्यूड के ऊपर भी ये क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो ये चारों में से जो पहला वाला है ये हो गया क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव, और बाकी जो तीन है ये है क्वांटिटेटिव। क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो नंबर नंबर जैसे नहीं है, नंबर को आप नंबर के हिसाब से देख नहीं पाओगे। ओके, लेकिन यहाँ पर नंबर को आप नंबर के हिसाब से देख पाओगे, जो नंबर जितना है उसका वैल्यू उतना होगा यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर नंबर का वैल्यू नंबर के हिसाब से नहीं होता। Number is mere और नेमिंग, नेमिंग के हिसाब से, कैटेगराइज के हिसाब से नंबर दिया जाता है। तो हम आगे चल के ये चारों को डिटेल में देखेंगे। ओके, तो पहला स्केल है नॉमिनल स्केल। नॉमिनल स्केल इसको कहा जाता है naming scale, labelling scale, classifying scale, क्योंकि हम यहाँ पर नेमिंग कर रहे हैं, नेमिंग कर रहे हैं। यहाँ पर नंबर अगर होगा तो नंबर नंबर नहीं है, ये नॉन न्यूमेरिकल है, यहाँ पर नंबर का कोई वैल्यू नहीं है। अगर आप किसी के जर्सी में देख रहे हो वन, किसी के जर्सी में फाइव देख रहे हो तो इसके पाँच गुना ये नहीं है, सिर्फ ये नेमिंग है। वन सिर्फ नंबर दिया गया है, ये सिर्फ नंबर दिया गया है। अगर विराट कोहली के शर्ट में अठारह लिखा हुआ है तो वो हर दम अठारह सेंचुरी लगाएगा, अठारह छक्का लगाएगा, अठारह फोर्स लगाएगा, ये नहीं है, ये सिर्फ नेमिंग है, नेमिंग है, लेवलिंग है, हमने सिर्फ लेवल कर दिया है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, measurement deals with variables that are non numeric. Non numeric जो है वही यहाँ पर ज़्यादा आएगा। अगर यहाँ पर नंबर है तो वो नंबर नंबर के हिसाब से नहीं है, वो सिर्फ लेवलिंग के हिसाब से है। तो ये सबसे निचला स्तर का मेजरमेंट हो गया, क्योंकि यहाँ पर नंबर को हम नंबर के हिसाब से नहीं देख रहे हैं। ये क्वालिटेटिव इन नेचर है, क्वालिटेटिव, यहाँ पर नंबर की बात क्या नहीं जाएगा, नॉन न्यूमेरिकल फैक्ट्स की यहाँ पर बात किया जाएगा। तो यहाँ पर ऑर्डर होता ही नहीं है, ये विदाउट ऑर्डर है। विदाउट ऑर्डर कैसे है, सपोज हमने जर्सी का नंबर दिया है वन टू थ्री फोर फाइव, ये जो नंबर दिया गया है ये नंबर नहीं है, ये अच्छे से आप याद कर लो, क्योंकि नंबर अगर होता तो पहले बैटिंग कौन जाता, एक नंबर वाला जर्सी जाता, दो नंबर वाला जर्सी जाता, फिर तीन नंबर वाला जाता, फिर चार नंबर वाला जाता, लेकिन ये नंबर नंबर नहीं है। सिर्फ इसको हमने क्या किया है, इसको हमने क्लासीफाई करने के लिए या फिर नेमिंग के लिए या फिर लेबलिंग के लिए ये नंबर असाइन किया है। तो ये ऑर्डर में आप ऐसे कह ही नहीं सकते। अठारह नंबर वाला जर्सी ये भी पहले जा सकता है, सोलह नंबर वाला भी पहले जा सकता है, एक नंबर वाला भी लास्ट में आ सकता है। तो इसमें कोई प्रॉपर ऑर्डर होता ही नहीं है। ओके, तो यहाँ पर नंबर क्या नहीं कर पा रहा है, ऑब्जेक्ट का कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन नहीं कर रहा है। तो जिसको एक नंबर मिला है वो एक है या नहीं ये बता ही नहीं पा रहा है, जिसको दो नंबर मिला है वो दो है या नहीं बता ही नहीं पा रहा है। सिर्फ ये सिर्फ लेवलिंग ही है। ओके, लेवलिंग ही है। तो रिसर्च के हिसाब से अगर हम देखेंगे, अगर हमने डाटा कलेक्ट किया येस और नो स्केल के आधार पे, तो ये हो जाएगा नॉमिनल स्केल। Nominal scale.
ओके, नॉमिनल स्केल एग्जाम्पल क्या क्या है, ये क्वेश्चंस बहुत बार आए हैं। पिन कोड जो होता है, सपोज पिन कोड हो गया seven six eight one one one, ये क्या है seven six eight one one one, seven six eight zero zero one, ये सिर्फ लेवलिंग ही है, लेवलिंग है, ये नंबर है ही नहीं, यहाँ पर नंबर नंबर नहीं है, ऐसे आपको याद करना है। ये क्वेश्चंस बहुत बार आया है, बहुत बच्चों का ये क्वेश्चंस रहता है। ये नंबर नंबर है ही नहीं, ये किसी एरिया को बता रहा है, किसी जगह को बता रहा है, जगह को कोडिंग किया गया है, ये कोडिंग माना ये जगह, ये नंबर माना वो जगह, ऐसे करके कोडिफाई किया गया है। ये कोडिफाई क्या बता रहा है, ये नंबर को नहीं बता रहा है, प्लेसेस को बता रहा है। यहाँ पर नंबर नंबर है ही नहीं, ऐसे करके आपको याद करना। एस टी डी कोड जो रहता है प्लस नाइन वन ये इंडिया का है, प्लस थ्री थ्री ये अलग देश का है, ये क्या है, ये भी कोडिफाई किया गया है, ये भी कोडिफाई किया गया है। नाइन्टी वन बहुत ज़्यादा है, थर्टी थ्री कम है, यहाँ पर ऐसे नंबर का आप प्रॉपर्टीज निकाल ही नहीं सकते। ओके, फिर हो गया jersey number of players, players के जो जर्सी नंबर होते हैं वो भी नॉमिनल स्केल है, नॉमिनल स्केल है। ओके, तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्वेश्चंस एक ले लेते हैं, क्योंकि रिसर्च में जो जाते हैं यहाँ पर ऐसे करके क्वेश्चंस बहुत सारे उनको इनपुट करना पड़ता है टू कलेक्ट डेटा। तो क्वेश्चन है, do you like the quality of health care services provided by your health centre. आपके हेल्थ सेंटर द्वारा जो हेल्थ सर्विसेज मिल रहा है इसको आप लाइक करते हो क्या? येस माना वन, नो माना टू, येस माना वन, नो माना टू। वन और टू यहाँ पर अच्छे से समझ लो, ये एक दो का मतलब न्यूमेरिकल है ही नहीं, एक मतलब एक है, दो मतलब एक का दो नहीं है। यहाँ एक का मतलब येस है और दो का मतलब नो है। येस का मतलब वन है, नो का मतलब दो है। येस दो बार हो गया तो ये दो है, ऐसा है ही नहीं। यहाँ पर नंबर का मतलब नंबर नहीं है। हम क्या कर रहे हैं, बस लेवलिंग के लिए वन टू दे दिया है। जैसे हम कहते हैं ना, हम डाटा कलेक्ट किए हैं फीमेल और मेल के आधार पे, फीमेल को हमने एक दे दिया, मेल को हमने दो दे दिया। ये क्या कर रहे हैं हम, ये हम सिर्फ नंबर के द्वारा इसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर नंबर नंबर है ही नहीं। ओके, तो यहाँ पर कौन-कौन से ऑपरेशंस हो सकते हैं, मैथमेटिकल ऑपरेशंस। यहाँ पर हम क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं मेल फीमेल के हिसाब से, मैरिड अनमैरिड के हिसाब से, एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड के हिसाब से। ये बेसिक ऑपरेशंस यहाँ पर हो सकता है क्लासिफिकेशंस का, ओके, या फिर क्लासेस में डिवाइड करने का। तो मैथमेटिकल टूल क्या-क्या है जहाँ पर हम नॉमिनल स्केल यूज कर सकते हैं, वो है मोड। मोड को हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, यहाँ पर मीन यूज नहीं कर सकते, यहाँ पर मीडियन यूज कर ही नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ मोड यूज होगा। मोड कैसे यूज हो रहा है, आप ऐसे देखो, जर्सी कुछ है, एक नंबर का, दो नंबर का, तीन नंबर का, चार नंबर का, पाँच नंबर का, एक नंबर जर्सी सपोज तीन है, दो एक है, तीन दो है, चार एक है, पाँच भी दो है। यहाँ पर कौन सा जर्सी सबसे ज़्यादा है, कौन सा नंबर का जर्सी सबसे ज़्यादा है, ये किसको बता रहा है, ये मोड को बता रहा है। तो मोड आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, लेकिन इसमें आप मीन नहीं निकाल सकते क्योंकि ये नंबर तो नंबर है ही नहीं, तो आप कैसे आप जोड़ोगे, कैसे आप डिवाइड करोगे, ये हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर निकाल ही नहीं सकते आप। तो यहाँ पर हम मीडियन भी यूज कर ही नहीं सकते। क्यों मीडियन यूज नहीं कर पा रही है, तो नंबर है, यहाँ तो एक दो तीन चार पाँच लिख दो और यहाँ पर थ्री तो मिडिल में आ जाता है। लेकिन भाई यहाँ पर क्यों ये मीडियन हम यूज नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर वन का वैल्यू वन है ही नहीं, टू का वैल्यू टू है ही नहीं, थ्री का वैल्यू थ्री है ही नहीं, फोर का वैल्यू फोर है ही नहीं। यहाँ पर नंबर नंबर है ही नहीं। नंबर सिर्फ क्या कर रहे हैं, सिर्फ नंबर सिर्फ कैटेगराइज कर रहा है, नंबर सिर्फ कैटेगराइज कर रहा है। ये सिर्फ नॉमिनल है, नॉमिनल है, ये रियल वैल्यू है ही नहीं। रियल वैल्यू नहीं होगा तो क्या होगा, रियल वैल्यू नहीं है तो आप असेंडिंग ऑर्डर में रख ही नहीं सकते, आप डिसेंडिंग ऑर्डर में रख ही नहीं सकते। छोटे से बड़े या फिर बड़े से छोटे में जब तक आप सीक्वेंस में नहीं रखोगे, प्रॉपर ऑर्डर में नहीं रखोगे, आप मीडियन निकाल ही नहीं सकते। जब हम एक दो तीन चार पाँच कह रहे हैं, ये क्या है, ये छोटे से बड़े का एक ऑर्डर है। ऑर्डर होगा तभी तो हम मिडिल का निकाल सकते हैं। अगर ऑर्डर ही नहीं होगा, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर चार है, तो हम ऐसे नहीं कर सकते कि ये मिडिल में जो है ये राइट है। प्रॉपर ऑर्डर करना पड़ता है फिर हम मीडियन निकाल पाते हैं। प्रॉपर ऑर्डर नहीं होगा तो मीडियन नहीं निकाल पाओगे। नॉमिनल स्केल में ऑर्डर नहीं होता है, ऑर्डर नहीं है तो मीडियन भी नहीं होगा। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मोड ही होता है, अच्छे से इसको याद कर लो। ओके, जो मैं ऑफलाइन क्लासेस में जिस लेवल से पढ़ाता हूँ, मैं ट्राई कर रहा हूँ उसी लेवल से आपको नॉलेज दूँ। ओके, लेकिन क्या करना पड़ता है, बहुत सारे टाइम का लिमिट हो जाता है, इसी के चलते थोड़ा सा शॉर्टकट करके भी आपको बता देना पड़ता है। ओके, तो ये हो गया मोड के बारे में। फिर जो दूसरा है अदर स्टैटिस्टिकल टूल क्या यूज किया जाता है, यहाँ पर चाई स्क्वायर टेस्ट यूज किया जाता है। इसको भी आप अच्छे से याद कर लो, ये दोनों बहुत बार क्वेश्चंस में आए हैं, अच्छे से आपको याद करना है। जो रिसर्च वाले बच्चे हैं ये क्या करते हैं, जब रिसर्च हम करते हैं, अगर हमारा रिसर्च मेल फीमेल ऐसे करके ज़्यादा हमने डाटा लिया हुआ है तो हम वहाँ पर चाई स्क्वायर टेस्ट करते हैं। ओके, फिर दूसरा हो गया ordinal scale. Ordinal scale, ordinal scale को कहा जाता है रैंकिंग स्केल, क्योंकि हम यहाँ पर रैंक क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये क्वालिटेटिव इन नेचर है, क्वालिटेटिव नेचर, ये क्वांटिटेटिव है ही नहीं, ये क्वालिटेटिव इन नेचर है, क्योंकि हम रैंक देने की कोशिश कर रहे हैं। कोई फर्स्ट आया, कोई सेकंड आया, कोई थर्ड आया, इसको हम रिलेटिव पोजीशंस के आधार पे हम इसको डिवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये हो गया रैंकिंग स्केल। ऐसे भी करके डायरेक्ट क्वेश्चंस दे देता है रैंकिंग स्केल कौन सा है।
ओके, इसका एक डेफिनाइट ऑर्डर होता है। देखो पहले में ऑर्डर नहीं था, इसका अभी ऑर्डर है, इसका अभी ऑर्डर है। जो पहले नंबर में आया है, सपोज एक रेस हो रहा है, जो पहले नंबर में आया है वो फर्स्ट है, जो सेकंड नंबर में आया है वो सेकंड है, जो थर्ड नंबर में आया है वो थर्ड है। ये क्या है, ये हम रैंकिंग के द्वारा हम क्या कर रहे हैं, हम इसको एक प्रॉपर ऑर्डर में रख रहे हैं। और ये जो ऑर्डर आ रहा है, सपोज किसी ने 90 मार्क्स लाया है, किसी ने 80 मार्क्स लाया है, किसी ने 65 मार्क्स लाया है, तो ये मार्क्स भी क्या है, एक ज़्यादा है, एक मीडियम है, एक कम है। ये भी क्या बता रहा है, ये मैग्नीट्यूड को बता रहा है। यहाँ पर जो वेरिएबल्स होते हैं, यहाँ पर मैग्नीट्यूड भी आता है, यहाँ पर मैग्नीट्यूड भी आ रहा है, लेकिन नॉमिनल स्केल में मैग्नीट्यूड भी नहीं था, क्योंकि हम जो नंबर्स यूज कर रहे थे नंबर का वैल्यू वहाँ पर नंबर नहीं था, तो वहाँ पर मैग्नीट्यूड नहीं था। ऑर्डिनल स्केल में मैग्नीट्यूड भी है। ओके, लेकिन इसी स्केल का सबसे बड़ा दिक्कत क्या है, यहाँ पर आप अगर देखोगे कि ये इंटरवल जो है, दो वैल्यू का इंटरवल इक्वल नहीं होता। यहाँ पर अगर डिफरेंस देखोगे तो यहाँ 10 है और यहाँ पर डिफरेंस देखोगे तो यहाँ 15 है। तो यहाँ पर देखो इंटरवल इक्वल हो ही नहीं रहा है। तो यहाँ पर डिस्टेंस जो है वैल्यू वैल्यू के बीच, दो वैल्यू के बीच वो इक्वल नहीं होते, यानी कि इक्वल इंटरवल यहाँ पर एब्सेंस होता है। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा क्लास में जो हम रैंक दे रहे हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये हो गया क्लास रैंक ऑर्डिनल स्केल में आएगा। फिर कोई रेस्टोरेंट हो गया, कोई प्लेसेस हो गया, कोई जगह हो गया, कोई व्यक्ति हो गया, या फिर कोई यूट्यूब चैनल हो गया, उसका अगर हम रेटिंग कर रहे हैं तो ये रेटिंग भी कौन सा स्केल में आएगा, ऑर्डिनल स्केल में आएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो जो रिसर्च वाले क्वेश्चंस करते हैं, if you are asked to rate the quality of health care services provided by primary health care centre, जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर जो क्वालिटी ऑफ सर्विस दे रहे हैं उसको आप कैसे रेट करोगे, excellent, very good, good, average या पुअर, उसको एक नंबर असाइन कर दिया गया है, उसी के चलते आपको बताना है 1 या 2 या 3 या 4 या 5। तो आप जो नंबर दोगे, आप जो बताओगे, ये क्या है, ये आप रेटिंग दे रहे हो, रेटिंग दे रहे हो। आपको अगर ऐसे क्वेश्चंस करना है, DB Sir का जो क्लासेस चल रहा है यूट्यूब में, क्लासेस का क्वालिटी कैसा है, एक्सीलेंट के लिए 1, वेरी गुड के लिए 2, गुड के लिए 3, एवरेज के लिए 4, पुअर के लिए 5, आप रेटिंग दो, आप रेटिंग दो, कमेंट करके रेटिंग दो कि कौन सा रेटिंग होने वाला है DB Sir के क्लासेस। ओके, तो ये क्या है, ये हो गया, तो ये हो गया ऑर्डिनल स्केल का, ऑर्डिनल स्केल का एग्जाम्पल। ओके, तो यहाँ का बेसिक ऑपरेशंस क्या होगा, यहाँ का बेसिक ऑपरेशंस, क्योंकि यहाँ पर ऑर्डर है और मैग्नीट्यूड है, हम यहाँ पर ग्रेटर देन और लेस देन निकाल सकते हैं, ग्रेटर देन और लेस देन निकाल सकते हैं। ओके, फिर मैथमेटिकल टूल कौन सा यूज होगा या फिर स्टैटिस्टिकल टूल कौन सा यूज होगा, यहाँ पर मीडियन यूज हो सकता है, क्योंकि आप ग्रेटर देन और लेस देन निकाल सकते हो तो आप प्रॉपर सीक्वेंस में इसको डाल सकते हो, प्रॉपर सीक्वेंस में इसको डाल सकते हो और असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको डाल के आप मिडिल पॉइंट निकाल सकते हो। मिडिल पॉइंट यहाँ पर आ सकता है। ओके, मिडिल पॉइंट भी आएगा, यहाँ पर मोड भी आएगा, क्योंकि पहला वाला जो होता है वो दूसरे वाले में इंक्लूड होता है, फिर तीसरे वाले में ये दोनों इंक्लूड होता है, फिर चौथे वाला जो हम चार पढ़ेंगे ना, चारों में ऐसे ही आप देखोगे कि पहला वाला का सारे प्रॉपर्टीज़ दूसरे वाले में है, दूसरे वाले का सारे प्रॉपर्टीज़ तीसरे वाले में है, तीसरे वाले का सारे प्रॉपर्टी चौथे में होता है, लेकिन इसका रिवर्स नहीं होता, इसका रिवर्स नहीं होता। तो इसमें मोड भी होगा, मीडियन भी होगा, मीडियन भी मोड भी, ये दोनों यहाँ पर होगा। ओके, फिर अदर टेक्निक्स क्या यूज होगा, यहाँ पर rank order correlations, rank order correlations यहाँ पर आ सकता है, या फिर मैन व्हाइटनी यू टेस्ट भी यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, फिर जो तीसरे टाइप का स्केल है ये है interval scale. Interval scale, interval scale पर ज़्यादातर आप देखोगे जो सेकंड का सेकंड टाइप ऑफ स्केल था ऑर्डिनल स्केल, ऑर्डिनल स्केल में जो ड्रॉबैक थे ये उसको फुलफिल करने की कोशिश करेगा, ये फुलफिल करने की कोशिश करेगा। यहाँ पर न केवल ऑर्डर रहेगा, यहाँ पर एग्जैक्ट डिफरेंस भी रहेगा, एग्जैक्ट डिफरेंस बिटवीन वैल्यूज यहाँ पर शो करेगा। ये तो क्वांटिटेटिव है ही, बाकी जो लास्ट तीन है वो तो क्वांटिटेटिव है ही, ये क्वांटिटेटिव है, लेकिन यहाँ का जो ड्रॉबैक होगा वो होगा एब्सोल्यूट जीरो का एब्सेंस। एब्सोल्यूट जीरो यहाँ पर नहीं होगा, लेकिन क्या होगा, आर्बिट्रारी जीरो होगा, यानी कि एब्सेंस, एब्सेंस वर्ड आप यहाँ पर यूज कर ही नहीं सकते, एब्सेंस ऑफ समथिंग बता ही नहीं सकते आप। आप बताओगे आर्बिट्रारी बताओगे, आर्बिट्रारी मतलब जीरो तो बताओगे, लेकिन जीरो को आप एब्सोल्यूट के हिसाब से नहीं बता सकते, एब्सोल्यूट के हिसाब से बता ही नहीं सकते। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, यानी कि यहाँ पर आप जैसे टेम्परेचर हो गया, टेम्परेचर में आप जीरो डिग्री कहोगे तो ये एब्सेंस ऑफ टेम्परेचर नहीं है, ये मिनिमम टेम्परेचर है, मिनिमम टेम्परेचर है। आप अगर आईक्यू को जीरो बता रहे हो, आईक्यू जीरो बता रहे हो, तो इसका अर्थ ऐसा नहीं है कि बच्चे में कुछ भी आईक्यू नहीं है। ये बता रहा है क्या, ये ऐसा स्केल को बता रहा है जहां पर आर्बिट्रारी जीरो होगा, आर्बिट्रारी जीरो होगा, यानी जीरो का मतलब एब्सेंस नहीं है, जीरो का मतलब नील नहीं है, जीरो का मतलब समथिंग है, कुछ है लेकिन उसको हम मेज़र कर नहीं पा रहे। जो स्केल हम यूज कर रहे हैं, जो मेजरमेंट टूल हम यूज कर रहे हैं, वो मेजरमेंट टूल की ही गलती है, उसका ही ड्रॉबैक है कि वो मेजर कर नहीं पा रहा है। यही है इंटरवल स्केल। ओके, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या-क्या है, यहाँ पर ऑर्डर है, यहाँ पर ऑर्डर है, एग्जैक्ट डिफरेंस है। ओके, एग्जैक्ट डिफरेंस है, लेकिन क्या नहीं है, एब्सोल्यूट जीरो नहीं है, एब्सोल्यूट जीरो नहीं है। और ये कमी को पूरी करेगा नेक्स्ट वाला। लेकिन इसका कुछ एग्जाम्पल वगैरह भी देख लेते हैं। यहाँ पर जो रिसर्च वाले क्वेश्चंस पूछते हैं, in the past twelve month how many times you have gone for checkup, primary health centre में आप कितने बार हेल्थ चेकअप के लिए गए हैं, ये क्वेश्चंस है।
इसका आंसर्स देखो कैसा हो रहा है। तो पाँच टाइम से कम बार, छः से दस, ग्यारह से पंद्रह और सोलह से ज़्यादा, इसको लेके इसका रीडिंग दिया गया है। ओके, तो ऐसी लेवल का अगर आपको स्टडी करना है तो आपको यूज करना पड़ेगा इंटरवल स्केल का, इंटरवल स्केल का। ओके, यहाँ पर बेसिक ऑपरेशंस क्या है? बेसिक ऑपरेशंस यहाँ पर आप ज़्यादातर देखोगे equality of interval, equality of interval आप यहाँ पर निकाल पाओगे, इक्वालिटी ऑफ इंटरवल या फिर इक्वालिटी ऑफ डिफरेंस यहाँ पर आप निकाल पाओगे। ओके, यहाँ पर मैथमेटिकल या फिर स्टैटिस्टिकल टूल क्या यूज कर पाओगे? यहाँ पर मीन यूज होगा, यहाँ पर मीन यूज होगा। और अदर स्टैटिस्टिकल टूल अगर आप देखोगे इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स, यहाँ पर कोरिलेशंस कोएफिशिएंट आप यूज कर पाओगे। और लास्ट वाला जो है, सबसे हाईएस्ट वाला जो है, सबसे मोस्ट इफेक्टिव जो है वो है रेशियो स्केल, वो है रेशियो स्केल। और रेशियो स्केल को कहा जाता है most informative scale, most informative scale. और इसी स्केल में आप जीरो का जो एब्सोल्यूट वैल्यू है इसको आप, इसको आप यूज कर पाओगे। यहाँ पर आप एडिंग भी कर पाओगे, सब्सट्रैक्ट भी कर पाओगे, मल्टीप्लाई भी कर पाओगे, डिवाइड भी कर पाओगे। सभी चीजों का कार्य यहाँ पर होगा। सभी सेंट्रल टेंडेंसी आप यहाँ पर यूज कर पाओगे, मीन, मीडियन, मोड, ये सारे यहाँ पर यूज कर पाओगे। और डिस्पर्सन्स जैसे कि standard deviation, coefficient of variance, ये सबको यहाँ पर आप यूज कर पाओगे। इसका एग्जाम्पल है हाइट और वेट, हाइट और वेट। यहाँ पर देखो हाइट में जीरो हाइट का मतलब है हाइट है ही नहीं, जीरो केजी का मतलब है वेट है ही नहीं। ओके, तो यहाँ पर एब्सोल्यूट सेंस में जीरो यूज किया जा रहा है, एब्सोल्यूट सेंस में, यहाँ पर आर्बिट्रेरी की कोई बात नहीं है। तो जो रिसर्च करते हैं किस तरह की क्वेश्चंस पूछते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो in the past twelve month how much money have you spend on health care, health care के ऊपर आपने कितना पैसा खर्च किया। यहाँ पर डैश है मतलब यहाँ पर फिगरल आएगा, यहाँ पर जीरो भी आ सकता है, आपने कोई खर्चा नहीं किया है, आपका हेल्थ ठीक है पास्ट ट्वेल्थ मंथ में, तो आप जीरो भी यहाँ पर लिख सकते हो, ये एब्सोल्यूट जीरो होगा। यहाँ पर दस लिख सकते हो, सौ लिख सकते हो, हज़ार लिख सकते हो, दस हज़ार लिख सकते हो, कोई भी पॉइंट वैल्यू भी लिख सकते हो, कोई भी वैल्यू यहाँ पर आएगा। यानी कि ये क्या है, ये सभी नंबर को इंक्लूड कर रहा है। ये हो गया ratio scale, highest level of scale. तो यहाँ का बेसिक ऑपरेशंस क्या होगा, यहाँ का basic operations equality of ratio होगा। तीसरे में था इक्वालिटी ऑफ डिफरेंस था, यहाँ पर इक्वालिटी ऑफ रेशियो आएगा। एग्जाम्पल के हिसाब से वेट हो गया, इनकम हो गया, नंबर ऑफ विजिट हो गया, यहाँ पर जीरो मतलब जीरो ही होता है। ओके, फिर मैथमेटिकल या फिर स्टैटिस्टिकल टूल क्या होगा, यहाँ पर ज़्यादातर आप देखोगे मीन, मीडियन, मोड सब कुछ यूज कर सकते हो, लेकिन ज़्यादातर आप देखोगे यहाँ पर मीन का एक हायर वर्जन आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, जैसे कि जियोमेट्रिक मीन हो गया या फिर हार्मोनिक मीन हो गया। लेकिन हम यहाँ पर क्या करते थे, यहाँ पर एरिथमेटिक मीन का ही यूज करते थे। ओके, एरिथमेटिक मीन का यूज करते थे, यहाँ पर मीन का और हायर वर्जन यूज आप कर पाओगे, यानी कि ये हाईएस्ट लेवल को बता रहा है। और इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स कौन सा व्यवहार कर पाओगे, standard deviations, coefficient of variations, ये सारा कुछ आप यहाँ पर यूज कर पाओगे, ये हाईएस्ट लेवल का है। ओके, तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस आते हैं बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, आपको इसका अल्टरनेट नेम जानना है और इसका बेसिक फीचर्स जानना है, बस इतना ही आपको जानना है। यहाँ पर इतना ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लेकिन नेट वाले जो प्रिपेयर हो रहे हैं आपको थोड़ा डीप पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि नेट में थोड़ा सा डीप लेवल का क्वेश्चंस आता है। ओके, फिर assessment of learning, assessment for learning, assessment as learning, इसके ऊपर भी एक दो क्वेश्चंस हर बार आते ही आते हैं, इसको अच्छे से याद कर लो। पहले हम देखेंगे assessment of learning. Assessment of learning का मतलब क्या है? लर्निंग का असेसमेंट, जो ऑलरेडी बच्चा लर्न किया हुआ है उसको हम क्या करेंगे, एसेस करने की कोशिश करेंगे। यानी कि बच्चा जो पढ़ चुका है उसने कितना जाना है उसको हम जानने की कोशिश करेंगे। यानी कि जो हम इवैल्यूएशंस करेंगे या फिर असेसमेंट करेंगे उसके द्वारा हम क्या करना चाह रहे हैं, बच्चों का लर्निंग कितना हुआ है वो जानना चाह रहे हैं। ओके, तो ऐसा असेसमेंट कब होता है? ईयर एंड में होता है या सेमेस्टर एंड में होता है। आपने छः महीने में कितना सीख लिया है, आप एक साल में कितना सीखा है, इसको जब हम असेस करेंगे इसको कहा जाएगा assessment of learning. Of learning ये ज़्यादातर देखोगे समेटिव असेसमेंट है। समेटिव असेसमेंट आप समेट करना चाहते हो, आप फाइनल प्रोडक्ट देना चाहते हो, final product year end product आप देना चाहते हो, ये है Assessment Of Learning. इसके चलते क्या होगा, इसके चलते आप बच्चों को बेटर ग्रेड्स दे पाओगे, सर्टिफाइड कर पाओगे, सर्टिफिकेट आप दे पाओगे। लेकिन ये होता है ज़्यादातर टीचर ओरिएंटेड। टीचर ओरिएंटेड यहाँ पर बच-, बच्चों की अचीवमेंट के ऊपर बेटर जजमेंट देने की कोशिश कर रहे हो, ये है Assessment Of Learning. एक ही वर्ड में आपको याद करना है, Assessment Of Learning का मतलब हो गया समेटिव असेसमेंट। समेटिव असेसमेंट ऐसे करके डायरेक्ट क्वेश्चंस देता है और समेटिव असेसमेंट का जो जो फीचर्स है यहाँ पर सब कुछ आएगा। फिर दूसरे टाइप का है Assessment For Learning. लर्निंग के लिए हम असेसमेंट कर रहे हैं, लर्निंग बेटर हो इसीलिए हम असेसमेंट कर रहे हैं। तो ये किस टाइप का हो जाएगा, ये हो जाएगा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस या फिर डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। हम प्रोसेस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, जब प्रोसेस को इम्प्रूव करने की बात आएगा या फिर फैसिलिटेट करने की बात आएगा, ये हो जाएगा Assessment For Learning. For learning, learning को हम एनहेंस करना चाहते हैं, लर्निंग को हम बेटर करना चाहते हैं, लर्निंग को हम इम्प्रूव करना चाहते हैं, इसीलिए ये हो रहा है Assessment For Learning. Assessment For Learning इसके चलते आप क्या कर पाओगे, इसके चलते आप, आप प्रोसेस को बेटर मॉनिटर कर पाओगे, प्रोसेस को बेटर ऑब्जर्व कर पाओगे और उसी के चलते जो बेटर हो रहा है या फिर कमी हो रहा है उसी को आप बेटर फीडबैक दे पाओगे, सजेशन दे पाओगे, इम्प्रूवमेंट के लिए कुछ कुछ बता पाओगे। ये तो क्वेश्चंस बहुत बार आए हैं, इसको अच्छे से याद कर लो। फीडबैक मैकेनिज्म, सजेशन या फिर इम्प्रूवमेंट किस लर्निंग में दिया जाता है, वो है Assessment For Learning. For learning यहाँ पर जो गौर करने वाली बात है, ये ज़्यादातर प्रोसेस ओरिएंटेड है। प्रोसेस को हम ज़्यादा देखते हैं, प्रोसेस को कितना आप बेटर कर सकते हो, प्रोसेस को कैसे इम्प्रूव कर सकते हो, इसी के ऊपर हम ज़्यादा फोकस करेंगे, ज़्यादा फोकस करेंगे। और ये जो होता है ये ड्यूरिंग प्रोसेस होता है, इसीलिए आप प्रोसेस ओरिएंटेड कह सकते हो इसको। ओके, तो Assessment For Learning क्या हो जाएगा, फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस हो जाएगा। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में होता क्या है, आप बच्चों की नॉलेज को फॉर्मेट करने के लिए, फॉर्मेशंस करने के लिए ज़्यादा फोकस कर रहे हो, ये हो गया फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। और आप देखोगे जो डायग्नोस्टिक असेसमेंट है, डायग्नोस्टिक असेसमेंट में बच्चों की जो दिक्कतें आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, इसी को आप देखने की कोशिश कर रहे हो। ये दोनों प्रोसेस को ही बता रहा है, ये दोनों during the teaching learning process जो इम्प्रूवमेंट या फिर जो प्रॉब्लम्स आप देखने की कोशिश कर रहे हो वो किसको इंडिकेट करेगा, वो इंडिकेट करेगा Assessment For Learning को। फिर तीसरे टाइप का जो यहाँ पर दिया गया है वो हो गया Assessment As Learning। As Learning का मतलब हो गया जब आप सेल्फ असेसमेंट कर रहे हो, खुद जब आकलन कर रहे हो, या फिर पीयर असेसमेंट या फिर ग्रुप असेसमेंट कर रहे हो, वो हो जाएगा Assessment As Learning। Assessment As Learning यहाँ पर ज़्यादातर आप देखोगे यहाँ पर कोलाबोरेटिव लर्निंग होगा, क्योंकि आप सेल्फ असेसमेंट करना चाह रहे हो, सेल्फ को इम्प्रूव करना चाह रहे हो, सेल्फ को बेटर करना चाह रहे हो, सेल्फ को आकलन करना चाह रहे हो, इसीलिए यहाँ पर कोलाबोरेटिव लर्निंग होगा। ये भी क्वेश्चंस आया हुआ है, collaborative learning is associated with which type of assessment of learning, ऐसे करके क्वेश्चंस आया हुआ है, इसको भी अच्छे से याद कर लो। यहाँ का जो की वर्ड है वो है self assessment, self assessment की वर्ड है, इसको लेके क्वेश्चंस आया हुआ है। ओके, और ये लर्निंग से क्या होता है, ये लर्निंग से बच्चे अपनी खुद की लर्निंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, खुद को बेटर मॉनिटर करते हैं for future directions. Future directions के चलते वो खुद को बेटर दिशा दे पाते हैं, क्योंकि आप देखो सेल्फ लर्निंग कर पा रहे हो, मैं कौन से विषय में, कौन से सब्जेक्ट में, कौन से फील्ड में ज़्यादा बेहतर कर पा रहा हूँ, ये आपको सेल्फ असेसमेंट से ही पता चलेगा। जब आप असेस कर पाओगे, आप उसी के हिसाब से चूज करोगे, आप उसी के हिसाब से बेटर प्रोडक्टिव वर्क के तरफ जाओगे। तो ये क्या है, ये फ्यूचर ओरिएंटेड भी है, इसके साथ साथ आप सेल्फ पेस लर्निंग या फिर सेल्फ असेसमेंट की तरफ जा रहे हो। ओके, और Assessment As Learning जो है ये पर्सनलाइज लर्निंग गोल की तरफ भी फोकस करता है, क्योंकि आप खुद असेस करना चाहते हो, आप खुद की लर्निंग रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हो, तो आप क्या करोगे, पर्सनलाइज लर्निंग गोल को डेवलप करोगे। और ये भी क्वेश्चंस आया हुआ है, मेटा कॉग्निशंस किसके साथ रिलेट करता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। मेटा कॉग्निशन भी सेल्फ असेसमेंट या फिर Assessment As Learning को फोकस करता है। ये ज़्यादातर स्टूडेंट ओरिएंटेड होता है, क्योंकि स्टूडेंट खुद असेस करना चाहता है, प्योर असेसमेंट हो रहा है, ग्रुप असेसमेंट हो रहा है, इसीलिए ये स्टूडेंट ओरिएंटेड है।
और ये पार्ट ऑफ फॉर्मेटिव असेसमेंट है, ये पार्ट ऑफ फॉर्मेटिव असेसमेंट है। तो इसको लेके बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसको भी अच्छे से याद करना है। फिर हो गया नॉर्म रेफरेंस टेस्ट और क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट, ये दोनों को भी पढ़ लो, ये इसके ऊपर भी एक दो क्वेश्चंस हर बार आते हैं। तो नॉर्म रेफरेंस क्या है, तो नॉर्म से आपको पता चल रहा होगा यहाँ पर सर्टेन नॉर्म्स होगा। यहाँ पर जो भी बंदे सपोज एक एग्जाम दे रहे हैं, जितने भी एग्जाम दिए हुए हैं, जितने भी कैंडिडेट है, ये सारों कैंडिडेट का अचीवमेंट को कंपेयर किया जाएगा, कंपेयर किया जाएगा और उसी के आधार पे आपका ग्रेडिंग किया जाएगा। तो ग्रेडिंग में जहाँ पर कंपेयर होता है अचीवमेंट का, ओके, वहाँ पर होता है नॉर्म रेफरेंस टेस्ट। ओके, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अचीवमेंट का कंपैरिजन हो रहा है, उसी के चलते ही आपका रिजल्ट दिया जा रहा है। इसी को ही कहा जाएगा नॉर्म रेफरेंस इवैल्यूएशंस। यहाँ पर जो ग्रुप होगा उसी ग्रुप को कहा जाएगा norm groups, norm groups. Okay, तो ये ग्रुप लोकल लेवल का भी हो सकता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल का भी हो सकता है, स्टेट लेवल का भी हो सकता है, नेशनल लेवल का भी हो सकता है, कोई भी लेवल का ये हो सकता है नॉर्म रेफरेंस्ड ग्रुप। ओके, जैसे एनटीए एग्जाम कराता है, एनटीए का जो एग्जामिनेशंस है, यूजीसी नेट जो एग्जाम करा रहा है यूजीसी नेट का, ये कौन सा इवैल्यूएशंस होगा, क्योंकि जितने बंदे एग्जाम दे रहे हैं, सपोज एजुकेशन में, एजुकेशन में पंद्रह हजार बंदे एग्जाम दे रहे हैं, पंद्रह हजार में से वो क्या करता है, टॉप सिक्स परसेंट को लेता है, टॉप सिक्स परसेंट को क्या करता है, टॉप सिक्स परसेंट को ये नेट देगा और उसी में से ही क्या करेगा, उसी में से ही रैंकिंग क्रिएट करेगा। तो ये क्या है, ये जो टॉप सिक्स परसेंट सिलेक्ट हुए हैं उसी का ही वो कंपैरिजन कर रहा है, उन्हीं का ही अचीवमेंट को वो कंपैरिजन कर रहा है और उसी को परसेंटेज के हिसाब से नहीं बल्कि परसेंटाइल के हिसाब से दे रहा है। इसी को ही कहा जाएगा norm referenced evaluations, norm referenced evaluations. Okay, तो ऐसा इवैल्यूएशंस ज़्यादातर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है और टाइम कंज्यूमिंग ज़्यादा होता है, टाइम ज़्यादा लगेगा और आपका एक्सपेंस भी ज़्यादा होगा। और तो ये नॉर्म रेफरेंस टेस्ट कौन कराता है, कौन प्रोड्यूस करता है, जैसे कि कमर्शियल टेस्ट पब्लिशर्स हो गए, एनटीए जैसा। ओके, एनटीए कैसे देता है, परसेंटाइल से देता है, परसेंटाइल से जो आपको मार्किंग दे रहा है, आपका रैंकिंग बता रहा है, वो हो जाएंगे सारे के सारे इसी कैटेगरी के अंडर। ओके, तो इसका क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स वो भी थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट का अचीवमेंट को क्या किया जाता है, इसका बेसिक पर्पस है स्टूडेंट का अचीवमेंट लेवल को जानना, उसका स्किल लेवल को जानना। ओके, उसी के आधार पे हम क्या कर रहे हैं, हम उसका रैंकिंग कर रहे हैं। जो ग्रुप में है उन टोटल बंदों का क्या कर रहे हैं, हम कंपेयर करके उनका अचीवमेंट का लेवल को तय कर रहे हैं। या जैसे एनटीए का होता है ना, एनटीए का पीजी का मिनिमम क्वालिफिकेशंस कितना रहता है, 45% या फिर 50% जैसा भी रहता है। ये क्या है, ये एक पर्टिकुलर ग्रेड लेवल को बता रहा है। ओके, तो ज़्यादातर आप देखोगे जो नॉन रेफरेंस टेस्ट ये परसेंटाइल रैंक में ज़्यादातर इसका स्कोर को ये डिफाइन करने की कोशिश करता है, या फिर नॉर्मलाइज स्कोर के आधार पे आपको देगा, linear standard score, equivalent score ऐसे करके देगा। यहाँ पर परसेंटेज होता ही नहीं, रियल मार्किंग होता ही नहीं है। यहाँ पर जो मार्किंग आएगा उस टाइम या फिर उस ग्रुप में जितने बंदे ने अचीव किया है उसी का ही रैंक के आधार पे, उसी को ही कंपेयर करके आपको मार्क दिया गया होगा। यहाँ पर 90 का मतलब 90 नहीं होगा। 90 का मतलब क्या है, आपने 90% लोगों में से बेहतर किया है। यहाँ पर 90% का मतलब इतना ही है, आप 90% स्कोर किए हैं ये है ही नहीं, आपने 90% लोगों से बेहतर किया है, ये कहना है परसेंटाइल का। ओके, तो एनआरई का कहाँ पर यूज होता है, ज़्यादातर आप देखोगे एप्टीट्यूड टेस्टिंग में इसको ज़्यादातर हम यूज करते हैं। एप्टीट्यूड जानना है कि आपका लेवल कितना है, उसी के आधार पे आपको जॉब देना है या फिर प्रोफेसरशिप देना है या फिर रिसर्च में आपको लेना है, तो ये टेस्ट किया जाएगा एनआरई। ओके, और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, जितने भी स्टूडेंट है सभी को कंपेयर करके एक रिलायबल रैंक ऑर्डर दे पा रहे हैं एज पर अचीवमेंट। ओके, फिर हो गया criterion referenced evaluations. Criterion referenced evaluations ये क्या है, यहाँ पर फिक्स्ड क्राइटेरिया होता है, फिक्स्ड क्राइटेरिया होता है और क्राइटेरिया के चलते ही इवैल्यूएशंस किया जाएगा। इसको पहले देने वाले हैं रॉबर्ट लास्टर ने और ये 1963 में इसका कॉन्सेप्ट दिया था। ओके, तो ये जो है क्राइटेरिया, प्री इस्टेब्लिश्ड क्राइटेरिया की बात करेगा, जैसे कि हम परसेंटेज में देते हैं कि जो 60% से एबव लाता है वो हो गया फर्स्ट क्लास, जो 50% से 60% के बीच रहता है वो हो गया सेकेंड क्लास, जो 30% से 50% के बीच रहता है वो थर्ड क्लास, और 30% से जो बिलो रहता है वो होता है फेल। ये क्या है, ये फिक्स्ड कर दिया हमने, एक क्राइटेरिया फिक्स्ड कर लिया पहले से, और जो मार्क आ रहा है, किसी को हम बोल रहे हैं 71% लाया है वो फर्स्ट क्लास है, कोई 35% लाया है वो थर्ड क्लास है, कोई 58% लाया है वो सेकंड क्लास है। ये क्या है, ये, ये क्राइटेरिया के आधार पे हम डिसाइड कर रहे हैं, इसीलिए इसको कहा जा रहा है criterion reference test, criterion reference test. तो इसीलिए यहाँ पर कहा जा रहा है ये कहाँ पर कंपेयर होगा, यहाँ पर भी कंपैरिजन है लेकिन सम इस्टेब्लिश्ड क्राइटेरियन के ऊपर फोकस्ड है रादर देन अदर इंडिविजुअल्स। हम इंडिविजुअल की कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हमारे पास जो स्टैंडर्डाइज एक क्राइटेरियन है, हमने जो इस्टेब्लिश किया है एक क्राइटेरियन, उसी क्राइटेरियन के साथ इसका कंपेयर करके इसका डिवीजन बताया जा रहा है। यही है क्राइटेरियन रेफरेंस्ड इवैल्यूएशंस। ओके, तो इसका क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स, उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम मास्टरी लेवल को जान पाएंगे, बच्चों में जो स्किल है या फिर नॉलेज है उसका कितना गहराई है या फिर कितना मास्टरी लेवल है, सीआरई में जान पाएंगे। सपोज हमने देखा कि कोई बच्चे ने 99% लाया है मैथमेटिक्स में, इससे क्या पता चल रहा है, इससे पता चल रहा है कि मैथमेटिक्स में वो बच्चा ज़्यादा धुरंधर है, उसका मास्टरी लेवल ज़्यादा है। लेकिन एनआरई में क्या हो रहा था, एनआरई में कोई बच्चा 99% लाया है तो हम उसको नहीं कह सकते कि वो मैथ में अच्छा है, हम बस इतना ही कह सकते हैं कि जितने बंदों ने एग्ज़ाम दिया है वो 99% से आगे है, 99 बच्चों से उसने बेहतर किया है। यहाँ पर उतना ही बता पा रहा था, लेकिन यहाँ पर मास्टरी लेवल यहाँ पर नहीं बता पा रहा था। मास्टरी लेवल जानना है तो आपको कौन सा इवैल्यूएशन करना पड़ेगा, क्राइटेरियन रेफरेंस इवैल्यूएशन के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। ओके, तो ये जो स्कोर है यहाँ पर परसेंटेज के हिसाब से दिया जाता है। एनआरई में क्या दिया जाता था, परसेंटाइल में दिया जाता था। एनआरई के तुलना में यहाँ पर कम टाइम में ही आपका रिजल्ट आप निकाल पाओगे या फिर आपका इवैल्यूएशन प्रोसेस को आप कंप्लीट कर पाओगे। और यहाँ का जो सबसे बड़ी फीचर्स है ये है, सबसे बड़ी फीचर्स क्या है, ये प्री डिफाइंड है और फिक्स्ड है, ये चेंज हो ही नहीं सकता। आप 70% से अबव को फर्स्ट क्लास देंगे ये हो ही नहीं सकता। प्री डिफाइंड क्या है, प्री डिफाइंड है 60% से जो अबव आते हैं वो ही फर्स्ट क्लास है, यही है फिक्स। तो ये हो गया फिक्स्ड, तो ये हो गया प्री डिफाइंड, प्री डिफाइंड। और सबसे बड़ी बात ये भी है, यहाँ पर एक स्टूडेंट का सक्सेस औरों को इफेक्ट नहीं करेगा, एक स्टूडेंट का सक्सेस औरों को इफेक्ट नहीं करेगा। लेकिन एनआरई में क्या होता था, क्योंकि ये सभी स्टूडेंट को कंपेयर किया जाएगा जो भी है, तो एक स्टूडेंट का इम्पैक्ट दूसरे को भी होगा। ओके, तो बेसिक कंपैरिजन भी थोड़ा दे लेते हैं एनआरई और सीआरई में। तो एनआरई में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर अचीवमेंट कंपेयर किया जा रहा है, वेयरएज सीआरई में क्या हो रहा है, एब्सोल्यूट अमाउंट ऑफ नॉलेज की बात किया जा रहा है, यानी कि फिक्स्ड क्राइटेरिया ऑलरेडी है उसके हिसाब से हम कंपेयर कर रहे हैं, यानी कि वहाँ पर मास्टरी लेवल पता चलेगा, मास्टरी लेवल पता चलेगा। यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पर क्या एग्जाम्पल दिया गया है, 10 क्वेश्चंस था, 10 क्वेश्चंस में से एक बच्चा 7 क्वेश्चंस का आंसर राइट दिया है, राइट दिया है, कितने आंसर राइट दे पाया है, ये नॉर्म रेफरेंस टेस्ट का एग्जाम्पल हो जाएगा, क्योंकि आप कंपेयर कर रहे हो 200 में से ये 7 की उत्तर राइट दे पाया है, लेकिन जो 3 आंसर्स नहीं दे पाया है, अगर ये 3 आंसर कोई स्पेसिफिक टॉपिक से है, कोई स्पेसिफिक टॉपिक से है, तो हम क्या कहेंगे, ये बच्चा उसी टॉपिक में मास्टरी नहीं हासिल कर पाया। तो मास्टरी का कॉन्सेप्ट कहाँ पर आएगा, मास्टरी का कॉन्सेप्ट आएगा सीआरई पे, सीआरई पे हो गया। तो ये हो गया इसका कंपैरिजन। फिर जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो है process of evaluations. Process of evaluations में हम देखेंगे placement evaluations, formative evaluations, diagnostic, summative, prognostic, ये 5 टाइप के इवैल्यूएशंस देखेंगे। आपके जो SSB का सिलेबस है हालांकि 4 है, लेकिन हम पांचों को देखेंगे। तो, तो ये जो वर्ड है ना फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, समेटिव इवैल्यूएशंस, ये पहले मिचेल स्क्रिवेन ने कॉइन किया था इन द ईयर 1967, 1967। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसी के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसको अच्छे से याद कर लो। ओके, तो पहला है प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस। प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस का मतलब क्या है, प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस ज्यादातर आप देखोगे ये प्यूपिल का या फिर स्टूडेंट का एंट्री बिहेवियर को मेजर करता है। ये है कीवर्ड, इसको आपको याद करना है। अगर एंट्री बिहेवियर जानना है तो आपको कौन सा इवैल्यूएशंस करना पड़ेगा, प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस करना पड़ेगा।
प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस एंट्री बिहेवियर को आपको बताएगा, यानी कि आप प्लेसमेंट देना चाहते हो लेकिन प्लेसमेंट के लिए वो लायक है या नहीं, उसी के लिए जो इवैल्यूएशंस आप करोगे that is what is called as placement evaluations. Placement evaluations ये ज़्यादातर तीन क्वेश्चंस ज़्यादा फोकस करता है। पहला क्वेश्चन ये फोकस करेगा जो काम इसको हम देने वाले हैं उसके लिए इसके पास नॉलेज है या नहीं, स्किल है या नहीं। वो काम के लिए जो नॉलेज, जो स्किल एक्वायर किया जाता है वो नॉलेज है या नहीं, उसको डिटरमाइन करने के लिए हम जो इवैल्यूएशन करेंगे वो होगा प्लेसमेंट इवैल्यूएशन। ओके, फिर दूसरा क्वेश्चन है जो सब्जेक्ट में वो आ रहा है, जो फील्ड में वो आ रहा है, उसी फील्ड का कितना मास्टरी लेवल उसका है, कितना पकड़ उसका है, ओके, सफिशिएंट मास्टरी है या नहीं है, उसको हम जानने की कोशिश करते हैं प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस के चलते। अगर आप पीएचडी में आना चाहते हो तो पीएचडी के लिए आपका एटीट्यूड कैसा है, हम जो इवैल्यूएशंस पहले करेंगे, पहले करेंगे जो इंटरव्यू हो रहा है या फिर आपका जो एक रिसर्च प्रपोजल लेके जो वेरियस क्वेश्चंस आपको किए जाएंगे, कौन से फील्ड में आपका इंटरेस्ट है, आपका उसी एग्जाम से पता चल जाएगा, वो होगा प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस। ओके, और तीसरा पता चलेगा आपका इंटरेस्ट एरिया क्या है, आपका वर्क एरिया क्या है, आपका हैबिट क्या है, या फिर आपका पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, क्या आपका इंटरेस्ट, पर्सनैलिटी, हैबिट और वर्किंग एटीट्यूड इसी फील्ड को सुइटेबल है या नहीं, ये किस में पता चलेगा, ये भी पता चलेगा प्लेसमेंट इवैल्यूएशन से। ओके, तो ये कैसे हम पता कर पाएंगे, कौन से टेक्निक से इसको जान पाएंगे, ये टेक्निक है रेडीनेस टेस्ट के द्वारा, एप्टीट्यूड टेस्ट के द्वारा। इसको अच्छे से याद कर लो, ये क्वेश्चंस आते हैं। Aptitude test is related to which evaluations या फिर व्हिच असेसमेंट, ऐसे करके क्वेश्चंस आते हैं। सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंटरीज के द्वारा, ऑब्जर्वेशन टेक्निक के द्वारा भी किसी को ऑब्जर्व करके भी हम पता कर पाएंगे कि इसको प्लेसमेंट मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। ओके, तो प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस का जो सबसे बड़ा गोल है, बच्चे के अचीवमेंट के हिसाब से हम एक बेटर पोजीशंस दे पाए, यह काम है प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस का। ओके, तो इसका एग्जाम्पल हो गया जो एप्टीट्यूड टेस्ट वगैरह होता है, जैसे कि एंट्रेंस टेस्ट हो गया, पीएचडी इंटरव्यूज हो गया, ये सारे के सारे जॉब देने से पहले जो हम इंटरव्यूज ले रहे हैं, एग्जाम कर रहे हैं, वो सारे के सारे प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस के अंदर आएंगे। फिर दूसरा जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट, कौन इसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछते हैं, फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस, क्योंकि अगर आप एजुकेशनल प्रोस्पेक्टिस में देखोगे formative evaluation is most essential evaluation है, मोस्ट एसेंशियल कॉन्सेप्ट है। ओके, तो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस क्या है, हम यहाँ पर क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ पर बच्चों के अंदर नॉलेज को फॉर्मेट करना चाह रहे हैं, कंस्ट्रक्ट करना चाह रहे हैं, उसी के चलते हम बच्चों को क्या कर रहे हैं, बहुत सारे असिस्टेंस दे रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, आप में क्या कमी है, आप क्या इंप्रूव कर सकते हो, ये जो सजेशंस वगैरह आ रहा है, ये आएगा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस के चलते। यानी कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस क्या करेगा? फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस लर्निंग प्रोसेस को मॉनिटर करेगा, लर्निंग प्रोसेस को मॉनिटर करेगा। ये प्रोसेस ओरिएंटेड है, प्रोसेस ओरिएंटेड है। प्रोसेस को ये बेटर वे में चैनलाइज करने की कोशिश करेगा, प्रोसेस को ये इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा, प्रोसेस को ये बेटर प्रोडक्टिव करने की कोशिश करेगा। हम फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में क्या करते हैं, बच्चों को कंटिन्यूअस फीडबैक देते हैं। ये वर्ड को अच्छे से याद कर लो, कंटिन्यूअस फीडबैक। क्यों फीडबैक दे रहे हैं? ताकि बच्चे बेटर करें, ताकि बच्चे और बेहतर ढंग में समझ पाए और बेटर अचीव कर पाए। ओके, यही है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस का काम। यहाँ पर कुछ काम हम करते हैं, फीडबैक जो देते हैं हम दो लोगों को फीडबैक दे सकते हैं, एक स्टूडेंट को फीडबैक दे सकते हैं, एक टीचर को फीडबैक दे सकते हैं। स्टूडेंट को फीडबैक क्यों देना है? ताकि वो बेटर रीइंफोर्स हो पाए, ताकि वो अपनी एरर को समझ पाए, अपनी जो कमी है, अपनी जो कमजोरियाँ हैं उस, उसको बेटर कर पाए, उसको करेक्ट कर पाए। इसीलिए इसको फीडबैक देना बहुत ही ज़रूरी है। सपोज आप क्लास कर रहे हो, आप क्लास कर रहे हो, बच्चों को कुछ क्वेश्चंस पूछे, क्लास करते करते बच्चों को क्वेश्चंस पूछे। क्यों क्वेश्चंस पूछ रहे हो आप? इसमें ग्रेडिंग नहीं दोगे, सर्टिफिकेट नहीं दोगे, आपको जानना है कि बच्चे समझ रहे हैं या नहीं, बच्चों के अंदर नॉलेज फॉर्मेट हो रहा है या नहीं। ये जो क्वेश्चंस कर रहे हो यही है फॉर्मेटिव असेसमेंट। बच्चा अगर गलत कहेगा तो आप उसको करेक्ट करोगे, आप उसको फीडबैक दोगे, उसका एरर को रेक्टिफाई करोगे। ये क्या है? ये फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस के अंदर आ रहा है। ओके, फिर फीडबैक टीचर को भी दिया जाएगा। क्यों टीचर को दिया जाएगा? क्योंकि टीचर बच्चों को टीचिंग दे रहा है, टीचिंग दे रहा है, शायद उसके टीचिंग में कुछ गलती हो रही है, शायद उसके प्रोसेस में कुछ गलती हो रही है, शायद कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो रहा है टीचिंग में, तभी बच्चे बेटर कर नहीं पा रहे हैं। उसी के चलते वो क्या करेगा, अपनी स्ट्रेटेजी को मॉडिफाई करेगा, चेंज करेगा, इम्पैक्टिव करेगा, या फिर कुछ अलग चीज़ वो यूज करेगा, या फिर कुछ अलग करेगा ताकि बच्चे बेहतर से समझ पाए। ये क्या है? ये फीडबैक दिया जा रहा है टीचर को, फीडबैक दिया जा रहा है टीचर को। तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस वगैरह यूज होते हैं, यहाँ पर जो टेक्निक्स वगैरह यूज होते हैं, ये ज़्यादातर टीचर मेड होती है, क्योंकि टीचर खुद वो प्रोसेस पे इन्वॉल्व है। तो पढ़ाते समय बच्चों की टैलेंट को जानने के लिए, बच्चों की नॉलेज लेवल को जानने के लिए बीच-बीच में वो क्वेश्चंस कर रहा है, ताकि बच्चे मोटिवेटेड रहे, ताकि बच्चे इन्वॉल्व रहे, ताकि बच्चे कंटेंट के साथ-साथ आगे चले। इसी को ही कहा जाता है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस। ओके, ज़्यादातर आप देखोगे फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में हम बच्चों की प्रोग्रेस को अच्छे से जान पाते हैं। इसके साथ साथ लर्निंग में अगर कुछ एरर आ रहा है तो उसको भी हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे। ओके, लेकिन कितने लेवल का लर्निंग एरर आ रहा है, बच्चे कितने वीक है, ये जानने के लिए फॉर्मेटिव असेसमेंट काम नहीं देगा। इसके लिए और एक असेसमेंट करना पड़ता है जिसको हम डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस कहते हैं या फिर डायग्नोस्टिक असेसमेंट कहते हैं। वो भी आगे चल के हम देखेंगे। आप ऐसे कह सकते हो कि फॉर्मेटिव असेसमेंट में या फिर फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में आप सिर्फ जानोगे कि प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन कितना हद तक प्रॉब्लम हो रहा है इसको अगर जानना है तो आपको डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस करना पड़ेगा। ये one type of first aid जैसा है। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस एक तरह का फर्स्ट एड है, लेकिन फर्स्ट एड से आप बच नहीं पाओगे, आपको जाना पड़ेगा हॉस्पिटल को, मेन ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल को जाना पड़ेगा। हॉस्पिटल में जाकर अगर ट्रीटमेंट करोगे तो आप जल्दी रिकवर हो जाओगे। हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट एक तरह के हो गया डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस, और प्राथमिक चिकित्सा जो दिया जा रहा है, फर्स्ट एड जो दिया जा रहा है, वो एक तरह की फॉर्मेटिव असेसमेंट है। ओके, तो फॉर्मेटिव असेसमेंट हमें डायरेक्ट करता है लर्निंग को कैसे इम्प्रूव करना है, लर्निंग को कैसे बेटर करना है, लर्निंग को कैसे इम्पैक्टिव करना है, इफेक्टिव करना है, ये हमें बताएगा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस। ओके, लेकिन इसका काम ग्रेडिंग देना नहीं है, इसका काम ग्रेडिंग देना नहीं है, सर्टिफिकेट देना नहीं है। ये सर्टिफिकेट दे ही नहीं सकता, क्योंकि क्लास पढ़ते समय आप बच्चों को कुछ क्वेश्चंस पूछ रहे हो, उसी के आधार पर आप सर्टिफिकेट दे ही नहीं सकते, दे ही नहीं सकते। ये केवल कंस्ट्रक्शंस की बात करेगा, बच्चों के अंदर नॉलेज कंस्ट्रक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये चेक करने के लिए हम फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस कर रहे हैं। ओके, तो एग्जाम्पल ऑफ फॉर्मेटिव असेसमेंट ये है, क्विजेस हो गए, असाइनमेंट हो गए, होमवर्क हो गए, टेस्ट हो गए, ये एक तरह के फॉर्मेटिव असेसमेंट टूल है। ओके, फिर शॉर्ट डिस्कशन हो गया, समराइजेशन हो गया, ये भी फॉर्मेटिव असेसमेंट है। वन मिनट पेपर हो गया, इन क्लास गेम हो गया, ग्रुप प्रेजेंटेशन हो गया, ये भी, ये भी क्या है, फॉर्मेटिव असेसमेंट का एग्जाम्पल है। ओके, फिर हो गया डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, डायग्नोस्टिक मतलब डायग्नोस किया जाएगा, यानी कि जो कमी कमजोरी स्टूडेंट में है, जो प्रॉब्लम स्टूडेंट में है, वो प्रॉब्लम क्या है, कितना गहरा है, उसको जानने की कोशिश यहाँ पर किया जाएगा। यानी कि बच्चों के प्रियर नॉलेज हो गया या फिर कुछ मिसकॉन्सेप्शंस हो गया, उसके चलते जो प्रॉब्लम्स आ रहा है लर्निंग में, उसको जानने की कोशिश जो इवैल्यूएशंस करेगा वो है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। यहाँ पर डायग्नोज किया जाएगा, यहाँ पर बच्चे का जो प्रॉब्लम्स है उसको डायग्नोज किया जाएगा, वीकनेस जो है उसको डायग्नोज किया जाएगा। ओके, ये इवैल्यूएशंस हमको क्या करेगा, ये इवैल्यूएशन ज़्यादातर हमको एक बेस लाइन देगा ताकि हम बेटर लेवल में लर्निंग को समझ पाए। और सबसे बड़ी बात जो है ये है, लर्निंग इवैल्यूएशंस क्या करता है, प्यूपिल के अंदर जो रीऑकरिंग लर्निंग डिफिकल्टीज है, जो डिफिकल्टीज बच्चा बार बार शो कर रहा है, यानी कि उससे वो ओवरकम कर ही नहीं पा रहा है, उससे ऊपर उठ ही नहीं पा रहा है, जो कि अनसॉल्व रह गया है, जिसको वो सॉल्व कर ही नहीं पा रहा है, वो एरर को जान पाना, वो एरर को ढूंढ के उसके लिए बेटर फीडबैक देना, उस एरर को जान पाना, उस एरर को जान के उसको सुधारने के लिए काम कर पाना, यही जो बताएगा वो है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस तो ये फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन से थोड़े आगे जा रहा है। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में कुछ कुछ हम जान सकते थे कि बच्चा का प्रॉब्लम ये हो रहा है शायद, लेकिन यहाँ पर हम क्लियर कट जानेंगे और उसी के चलते हम उसको बेटर वे में चैनलाइज करने की कोशिश करेंगे या फिर रेक्टिफाई करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस का भी ये रूप है, लेकिन ये थोड़ा एडवांस वर्जन है। ओके, एडवांस वर्जन है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, experience in failure in reading या फिर मैथमेटिक्स में कोई कैलकुलेशन प्रॉब्लम हो गया, ये प्रॉब्लम बच्चों में रहता है। कोई बच्चा ढंग से, जैसे डिसलेक्सिया होती है तो ढंग से वो पढ़ नहीं पाते, अक्षर को ढंग से वो लिख नहीं पाते। मैथमेटिक्स में जैसे डिसकैलकुलिया हो गया, मैथमेटिकल कैलकुलेशन वो बहुत ज़्यादा डरते हैं। ये कैसे आप पता कर पाओगे? ये पता कर पाओगे केवल और केवल डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन से। फॉर्मेटिव से आप कुछ कुछ जान पाओगे, फॉर्मेटिव से ऐसा हो सकता है कि आप देख के पता कर पाओ कि बुखार है, लेकिन कितना लेवल का बुखार है जानने के लिए आपको डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन या फिर डायग्नोस्टिक असेसमेंट करना ही पड़ेगा। मेडिकल शब्द में अगर हम कहें कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस एक तरह के फर्स्ट एड है, फर्स्ट ट्रीटमेंट है, और जो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस है ये सबसे बड़ा ट्रीटमेंट है, ये मेन ट्रीटमेंट है, ये हायर ट्रीटमेंट है। ओके, तो डायग्नोस्टिक टेस्ट प्रिपेयर करने के लिए बहुत सारा नॉलेज चाहिए, बहुत सारा टेक्निक्स चाहिए, जिसके चलते आप बेटर वे में डायग्नोज कर पाओ कि स्टूडेंट में एक्चुअल में कौन सा प्रॉब्लम आ रहा है, कौन सी लर्निंग डिफिकल्टीज फेस कर रहा है। क्योंकि जब तक आप डिफिकल्टीज को उतनी गहरे में नहीं जान पाओगे, उसको सुधारने के लिए भी उतना ज़्यादा मेहनत लगेगा आपको। इसीलिए आपको बेटर वे में पहले जानना पड़ेगा what is the cause, what is the problem, what is the real error. Okay, तो प्रॉब्लम जानते समय कुछ कुछ प्रॉब्लम ऐसे भी आएंगे जो कि सीरियस किस्म के प्रॉब्लम होंगे, बहुत ही गहरे लेवल के प्रॉब्लम होंगे। उसको जानने के लिए आपको साइकोलॉजी की भी हेल्प लेनी पड़ती है, कई कई बार मेडिकल स्पेशलिस्ट की भी हेल्प लेनी पड़ती है। जैसे डिसलेक्सिया हो गया या फिर कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर का प्रॉब्लम हो गया, कोई फिजिकल प्रॉब्लम, कोई मेंटल प्रॉब्लम, ऐसा भी प्रॉब्लम होता है जो कि डे टू डे लाइफ में आप देखोगे स्कूल में बच्चे रजिस्ट कर नहीं पाते या फिर स्कूल में बच्चे बेटर परफॉर्म कर ही नहीं पाते, क्योंकि उनका साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर कुछ कुछ है, मेंटल कुछ डिसऑर्डर है या फिर मेडिकल कुछ डिसऑर्डर है, उसके चलते बच्चा कोप अप कर नहीं पा रहा है, रजिस्ट कर नहीं पा रहा है, बेटर पढ़ ही नहीं पा रहा है। तो उसको डायग्नोस कैसे करोगे? डायग्नोस करने के लिए कभी-कभी आपको साइकोलॉजिस्ट चाहिए या फिर साइकेट्रिस्ट भी चाहिए, कोई कोई बार आपको मेडिकल स्पेशलिस्ट भी चाहिए। तो यहाँ पर औरों का भी हेल्प लेना पड़ता है। ओके, तो यहाँ पर डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस का प्राइमरी काम क्या हो गया, मेन काम क्या हो गया, हम लर्नर के जो लर्निंग प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और उस प्रॉब्लम को ढूंढने के बाद एक बेटर प्लान करके हम उसको रेमेडियल टीचिंग दे पाए या फिर रेमेडियल एक्शंस उसके ऊपर ले पाए, ताकि बच्चा बेटर कर पाए या फिर बच्चा इम्प्रूव हो पाए, फिर मेन स्ट्रीम में आ पाए। ओके, तो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन ज़्यादातर बैकवर्ड को देखता है, तो बच्चा क्यों कर नहीं पा रहा है, उस स्टेज में भी क्यों कर नहीं पा रहा था, उस स्टेज में भी क्यों कर नहीं पा रहा था। सपोज बच्चा अभी क्लास थ्री में है तो क्लास टू में क्या ऐसा प्रॉब्लम था, क्लास वन में क्या ऐसा प्रॉब्लम था। जब ये पीछे जाएंगे, पास्ट को जाएंगे, बैकवर्ड को जाएंगे, वो प्रॉब्लम को अच्छे से जान पाएंगे। जैसे, जैसे तारे जमी के फिल्म में आमिर खान जो है, आमिर खान ये क्या करता है, वो उस बच्चे के घर में जाता है जिस बच्चे को डिसलेक्सिया है। ओके, तो उसके घर में जाके, उसके पास्ट में जाके वो देखता है, उसके घर में जाके वो देखता है कि उसका पास्ट क्या था, वो क्या दिक्कत था, क्या क्वालिटी था, क्या प्रॉब्लम था, वो उसको वो जानने की कोशिश करता है और वहाँ से ही उसको पता चलता है कि बच्चे को डिसलेक्सिया है। ओके, आमिर खान ने जो किया वो है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस वो है। ओके, तो यहाँ पर भी हम यही कर रहे हैं, तो हम फॉरवर्ड नहीं जा रहे हैं, यहाँ पर बैकवर्ड जाके प्रॉब्लम को रियल में जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कब होता है, ये इंस्ट्रक्शंस के पहले होता है, बिफोर इंस्ट्रक्शंस होता है। ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शंस होगा तो ये हो जाएगा फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस, आफ्टर इंस्ट्रक्शंस हो जाएगा तो ये हो जाएगा समेटिव इवैल्यूएशंस आफ्टर इंस्ट्रक्शंस। इसको भी थोड़ा जान लेते हैं। ओके, समेटिव इवैल्यूएशंस के ऊपर भी क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। समेटिव वर्ड से ही आ रहा है, समेटिव, समेशन करना है, बच्चा क्या सीख गया है उसको जानना है, ये हो गया समेशन, यानी कि एंड ऑफ ए कोर्स, जब कोर्स ख़त्म हो जाएगा बच्चा कितना सीख गया है, क्या वो एलिजिबल है दूसरे क्लास में जाने के लिए, इसको जो इवैल्यूएट करेगा वो होगा समेटिव इवैल्यूएशन। समेटिव इवैल्यूएशन ये क्या डिटरमाइन कर रहा है, ये डिटरमाइन कर रहा है जो हमने ऑब्जेक्टिव सेट किए थे उसको अचीव हुआ है या नहीं, वो अचीव हुआ है या नहीं, उसको ये डिटरमाइन करेगा। ओके, इसके चलते क्या देगा, वो ग्रेड दे सकता है, सर्टिफिकेट दे सकता है। क्यों? क्योंकि हमने जो ऑब्जेक्टिव सेट किया था उसको वो क्रॉस कर लिया है, उसको वो अचीव कर लिया है, वो कोर्स को ये कंप्लीट कर लिया है, इसीलिए हम उसको सर्टिफिकेट दे रहे हैं, उसको हम ग्रेड दे रहे हैं। ओके, तो समेटिव इवैल्यूएशन में ग्रेडिंग की बात किया जाएगा, सर्टिफिकेशन की बात किया जाएगा। ओके, तो जो समेटिव इवैल्यूएशंस होता है, समेटिव इवैल्यूएशन में जो क्वेश्चंस वगैरह किए जाते हैं वो ज़्यादातर टीचर मेड अचीवमेंट टेस्ट होता है। टीचर मेड अचीवमेंट टेस्ट यानी कि बच्चों के परफॉर्मेंस के आधार पे टीचर क्या करेंगे, टीचर उनको मार्किंग करेंगे, उनको ग्रेड्स देंगे। जैसे कि हो गया रिटन एग्जाम हो गया, लेबोरेटरी वर्क हो गया, या फिर ओरल टेस्ट हो गया। इसके चलते हम बच्चों को ग्रेड्स देते हैं, मार्क्स देते हैं और उसी के आधार पे उनको सर्टिफाई करते हैं। ओके, तो समेटिव इवैल्यूएशन का मेन पर्पस क्या हो गया, मेन पर्पस हो गया बच्चे अब कोर्स को कंप्लीट कर दिए हैं, उसको ग्रेडिंग दे के हम अगले क्लास में भेजेंगे, उसको सर्टिफिकेशंस दे के उसको हम अगले क्लास में भेजेंगे। ओके, तो ये एक तरह के जजमेंट ही है, हम जजमेंट दे रहे हैं कि ये बच्चा इतने रैंक का है, ये मार्क ये लाया है, ये अब ये कर सकता है या फिर अगले क्लास में जा सकता है। ओके, तो समेटिव असेसमेंट में हम क्या कर रहे हैं, ईयर एंड में बच्चे ने कितना अचीव किया उसको हम ग्रेडिंग कर रहे हैं या फिर सर्टिफिकेशन कर रहे हैं। ओके, कुछ कुछ जगह पर ऐसा भी रहता है, कुछ कुछ जगह पर जैसे टेंथ में हो गया, यहाँ पर स्टैंडर्डाइज क्वेश्चंस का यूज किया जाता है, स्टैंडर्डाइज क्वेश्चंस का। लेकिन आप क्लास वन टू थ्री फोर यहाँ पर अगर देखोगे, यहाँ पर टीचर मेड टेस्ट होता है। कुछ कुछ एग्जाम जैसे टेंथ का हो गया, बोर्ड एग्जाम हो गया, यहाँ पर स्टैंडर्डाइज क्वेश्चंस दिया जाता है और उसी के आधार पे आपको ग्रेडिंग दिया जाएगा, सर्टिफिकेशंस दिया जाएगा। ओके, तो अगर प्रोसेस की बात करो तो ये एंड प्रोडक्ट को ही बताता है, यानी कि कोई टॉपिक खत्म हो गया उसके बाद जो एग्जाम हो रहा है उसी के मार्किंग के हिसाब से आपको सर्टिफाई किया जाएगा, या फिर टर्म एंड या फिर हाफ ईयरली हो गया, ईयरली एग्जाम हो गया, ये सारे के सारे इसी के अंतर्गत आएंगे। क्योंकि अभी जो कॉन्सेप्ट है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस कितने परसेंट रहते हैं, चालीस परसेंट रहते हैं। समेटिव असेसमेंट कितने परसेंट रहते हैं, सिक्सटी परसेंट रहते हैं। अभी जो एलिमेंट्री लेवल में मार्किंग हो रहा है, इवैल्यूएशन प्रोसेस है, सीसीई के चलते ये कॉन्सेप्ट आ गया है। तो अभी क्या हो रहा है, एक महीने दो महीने में फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस हो रहा है, चार फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस होता है, फोर फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस होता है, समेटिव इवैल्यूएशंस दो होता है। तो इसी का निचोड़ निकालेंगे तो कोई यूनिट खत्म हो गया, उसी के आधार पे आपका एक एग्जाम हो गया, उसी से जो मार्किंग आ रहा है इसी का कुछ परसेंटेज रहता है, वो परसेंटेज आपके फाइनल ग्रेड में ऐड हो जाएगा। समेटिव इवैल्यूएशन मतलब हम नेरो में कैसे सोच लेते हैं, ये ईयर एंड में ही होता है, नहीं बीच में भी हो सकता है, सेमेस्टर के हिसाब से भी हो सकता है, या फिर मंथली एग्जाम के भी हिसाब से हो सकता है। एक टॉपिक खत्म हो गया उसी के चलते भी कोई टीचर्स एसेस कर रहा है, उसके मार्किंग का वेटेज दे रहा है और ये फाइनल में ऐड हो रहा है, तो ये भी हो जाएगा समेटिव इवैल्यूएशंस। ओके, तो semester exam, annual exam, mid term exam, ये सारे के सारे आएंगे इसके एग्जाम्पल में। फिर हो गया प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस क्या है, ये आपके सिलेबस में नहीं है, फिर भी इसको थोड़ा जान लो। ओके, प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस में क्या होगा, ये फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेगा। प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस क्या है, प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस के चलते हम फ्यूचर करियर को बेटर प्रेडिक्ट कर पाएंगे। हमने इवैल्यूएशंस कर दिया, बच्चे की टैलेंट को जान लिया, उसी टैलेंट के आधार पे हम फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर पाएंगे। बच्चा अगर इस फील्ड में जाएगा तो बेटर करेगा, बच्चा अगर उस फील्ड में जाएगा तो और बेटर करेगा। ये क्या है, ये प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस को बता रहा है। ओके, तो प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशन ज़्यादातर फ्यूचर ओरिएंटेड हो गया। ओके, फ्यूचर ओरिएंटेड हो गया, ये आपके प्रेजेंट के नीड, एबिलिटी, इंटरेस्ट को बेस करके ही इवैल्यूएट करेंगे। ओके, तो ये फ्यूचर के डेवलपमेंट की बात करेगा, कहाँ पर आपका बेटर डेवलपमेंट हो सकता है, ये प्रोग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस बताएगा। ओके, तो आप किस फील्ड में बेटर कर पाओगे, अगर आपके ग्रेड कार्ड में वो वर्णन है तो आप जब एक स्कूल से दूसरे स्कूल जाओगे उस ग्रेड कार्ड से भी आपको बेटर गाइडेंस मिल सकता है, बेटर स्कोप मिल सकता है, क्योंकि आपके ग्रेड में लिखा हुआ है कि ये बच्चा इस फील्ड में बेटर करता है तो इसको ये फील्ड में अगर स्कोप मिले तो ये बेटर कर सकता है, वहाँ पर लिखा है, तो आपको उसी फील्ड के हिसाब से वो स्कूल में क्या करेंगे, जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ है या फिर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है उसमें आपको इन्वॉल्व कराएंगे और आपका बेटर अचीवमेंट आएगा। ओके, फिर है सीसीई। सीसीई के ऊपर भी एक दो क्वेश्चंस आते ही आते हैं। ओके, तो इसको भी अच्छे से याद कर लो। तो सीसीई लॉन्च हुआ जुलाई दो हज़ार नौ, यूनियन एचआरडी मिनिस्टर उस टाइम का जो थे कपिल सिब्बल के हाथों। अभी तो एचआरडी डिपार्टमेंट ही हट गया है, अभी हो गया है minister of education, MOE हो गया है। और ये जो सीसीई को कंपलसरी कर दिया गया एलिमेंट्री लेवल के लिए आरसीएफसीई एक्ट 2009, यानी कि जिसको हम शॉर्टकट में कहते हैं आरटीई एक्ट 2009, राइट टू एजुकेशन एक्ट जिसको कहते हैं आरसीएफसी, उसका पूरा नाम क्या है RCFCE, right to children for free and compulsory education act 2009 के चलते इसको कंपलसरी कर दिया गया। ये भी क्वेश्चंस आया हुआ है, इसको भी अच्छे से याद करना है। ओके, तो क्या है सीसी, कॉन्टीन्यूअस क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव क्या है, उसको भी थोड़ा जान लेते हैं। Continuous comprehensive evaluation, CC refers करता है ऐसा एक इवैल्यूएशन प्रोसेस को जहां पर सभी चीज़ें क्या हो रहा है, कवर हो रहा है। स्टूडेंट का ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए सभी चीज़ें कवर हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप कॉम्प्रिहेंसिव कह रहे हो, यहाँ पर आप कॉम्प्रिहेंसिव कह रहे हो, यानी कि सभी एस्पेक्ट यहाँ पर आ रहे हैं, स्कॉलास्टिक भी आ रहे हैं, नॉन स्कॉलास्टिक भी आ रहे हैं, ये सारे दिगों को इवालुएट करने वाला है। और कॉम्प्रिहेंसिव माना throughout the year, throughout the process, throughout the academic year ये इवालुएशंस होने वाला है, इसीलिए इसको कहा जा रहा है continuous and comprehensive. Continuous and comprehensive ये दो चीज़ों के ऊपर फोकस करेगा, एक कंटिन्यूटी के ऊपर फोकस करेगा और ब्रॉडर एस्पेक्ट के ऊपर फोकस करेगा। Continuity in the sense continuous evaluations, और ब्रॉडर एस्पेक्ट का मतलब हो गया सभी दिगों को, सभी आयामों को ये इंक्लूड करने की कोशिश करेगा, यानी कि ये कॉम्प्रिहेंसिव हो गया। तो कॉम्प्रिहेंसिव एंड कॉन्टिन्यूअस इवैल्यूएशन, तो, तो क्या है कॉन्टिन्यूअस का एस्पेक्ट और क्या है कॉम्प्रिहेंसिव का एस्पेक्ट, वो भी थोड़ा देख लेते हैं। तो कॉन्टिन्यूअस का एस्पेक्ट क्यों आ रहा है, क्योंकि बच्चे का जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो कंटिन्यू कर रहा है। जिस पीरियड में बच्चा है उसका डेवलपमेंट लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू कर रहा है, उसका ग्रोथ भी कंटिन्यू कर रहा है जिस स्टेज में बच्चा है। तो उसको हम एक ही आयाम से अगर इवालुएट करने की कोशिश करेंगे तो हम क्या होंगे, हम बैकवर्ड रह जाएंगे, हम स्टूडेंट को बेटर वे में इवालुएट कर ही नहीं पाएंगे। इसीलिए क्या करना चाहिए, तो हमको कॉन्टिन्यूअस एस्पेक्ट में उसको इवालुएट करना पड़ेगा, उसको कॉन्टिन्यूअस एस्पेक्ट में इवालुएट करना पड़ेगा, तभी बच्चों को आप एक बेटर दिशा दे पाओगे। सपोज आप सिर्फ लास्ट में इवालुएट कर रहे हो, यानी कि ईयर एंड में बच्चों को आपने चेक कर लिया, जिस बच्चे ने अच्छे मार्क्स लाया उसको अच्छे ग्रेड दे दिया, जो बच्चे अच्छे मार्क्स नहीं लाए उसको आपने लो ग्रेड का सर्टिफिकेट दे दिया। तो ये क्या हो रहा था, पहले जो हो रहा था एग्जामिनेशन सिस्टम, ये प्रॉब्लम हो रहा था, लेकिन अभी क्या हो रहा है, आप प्रोसेस में भी उसको क्या करने की कोशिश कर रहे हो, उसको नॉलेज फॉर्मेशन में हेल्प कर रहे हो। जैसे कि हमने फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस में पढ़ा, बच्चों को बेटर करने के लिए, बच्चों को बेहतर करने के लिए, बच्चों को इम्प्रूव करने के लिए अभी बीच बीच में भी इवैल्यूएशंस हो रहा है। बीच बीच में आप डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस भी कर रहे हो, बच्चे की कमी कमजोरी कितने लेवल में है, कैसे हम उसको रेमेडिएशंस दे पाएंगे, कैसे हम उसको बेटर कर पाएंगे, उसके लिए भी आप इवैल्यूएशंस कर रहे हो। तो इवैल्यूएशन सिर्फ ईयर एंड प्रोडक्ट बन के नहीं रह गया है, ये throughout the year, throughout the process हर दम इवैल्यूएशंस हो रहा है, इसीलिए इसको कहा जा रहा है कॉन्टीन्यूअस इवैल्यूएशंस। कॉन्टीन्यूअस इवैल्यूएशंस तो ये बता रहा है टोटल टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में spread over the entire span of academic sessions में ये होता रहता है। ओके, इसका मतलब हो गया regularity of assessment. Assessment regularity base पर हो रहा है, हम लर्निंग गैप को रेगुलरिटी बेस पर डायग्नोज कर रहे हैं, जिसको डायग्नोज किया हुआ है उसके लिए हम रेमेडियल मेजर्स ले रहे हैं, करेक्टिव मेजर्स ले रहे हैं, बच्चों को इम्प्रूव करने के लिए हम फीडबैक दे रहे हैं। ये क्यों हो पा रहा है? क्योंकि इवैल्यूएशन कंटिन्यूअस हो गया है, ये ईयर एंड प्रोडक्ट के हिसाब से अब नहीं रह गया है, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस बन गया है। ओके, फिर सेकेंड एस्पेक्ट जो है वो है कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। कॉम्प्रिहेंसिव माना बहुत ही ब्रॉडर है, बहुत ही ब्रॉडर। ब्रॉडर का मतलब हो गया अभी हम स्कॉलास्टिक के साथ साथ को स्कॉलास्टिक या फिर नॉन स्कॉलास्टिक एस्पेक्ट को भी हम क्या कर रहे हैं, हम तवज्जो दे रहे हैं। पहले क्या होता था, सिर्फ एकेडमिक के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जा रहा था, अभी नॉन एकेडमिक के ऊपर भी ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। ओके, तो ये दोनों एस्पेक्ट को फोकस करके हम अभी इवालुएट कर रहे हैं। तो ये हो गया कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशंस। ओके, तो क्या है ऑब्जेक्टिव सीसीई का, इसको भी देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव भी एक बार क्वेश्चंस आया था। ओके, तो सीसीई के चलते क्योंकि ये कॉम्प्रिहेंसिव हो गया है या फिर ये कॉन्टिन्यूअस हो गया है, तो बच-, बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट में हेल्प करेगा, कॉग्निटिव एस्पेक्ट को डेवलप करने के लिए हेल्प करेगा, साइकोमोटर एस्पेक्ट को डेवलप करने के लिए हेल्प करेगा, या फिर इफेक्टिव स्किल को डेवलप करने के लिए काम करेगा, हेल्प करेगा। ओके, और कॉन्टिन्यूअस के चलते ये ज़्यादातर प्रोसेस के ऊपर फोकस करेगा, प्रोसेस में ज़्यादा इंप्रूवमेंट की कोशिश करेगा, बेटर फीडबैक देगा, बेटर इंप्रूवमेंट के लिए काम करेगा। यानी कि ये क्या करेगा, ये रूट मेमोरी से आपको डी एम्फासाइज करेगा। पहले क्या होता था, क्योंकि लास्ट में एक एग्जाम होता था तो बच्चे साल भर में कुछ पढ़े नहीं और लास्ट के एक महीने में बहुत रट्टा मार के आ गए, एक दो दिन पढ़ लिया और उन्होंने एग्जाम में अच्छे कर लिया। तो ये क्या होता था, ये होता था मेमोराइजेशन के ऊपर फोकस। लेकिन अभी का जो कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशंस है ये प्रोसेस के ऊपर ज़्यादा फोकस देता है। यहाँ पर फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस होता है, यहाँ पर डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस होता है। यहाँ पर बच्चे क्या होते हैं, प्रोसेस में ही क्या हो रहे हैं, इंप्रूव हो रहे हैं, फीडबैक पा रहे हैं, खुद को एसेस कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर रूट मेमोराइजेशन से एवे लिया जा रहा है, यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बल दिया जा रहा है, यहाँ पर कोलाबोरेटिव लर्निंग के ऊपर बल दिया जा रहा है, यहाँ पर सेल्फ असेसमेंट के ऊपर बल दिया जा रहा है, यहाँ पर बेटर लर्निंग के ऊपर फोकस किया जा रहा है। ओके, और इसी के चलते इवैल्यूएशंस क्या हो गया है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक इंटीग्रल पार्ट हो गया है। नहीं तो हम इवैल्यूएशंस क्या करते थे, ईयर एंड में, साल के लास्ट में एग्जाम करते थे। लेकिन अभी क्या हो रहा है, बीच बीच में टीचर पढ़ा रहे हैं और बीच बीच में बच्चों की नॉलेज फॉर्मेशंस के लिए बच्चे मेरे साथ जा रहे हैं या नहीं, अंडरस्टैंडिंग हो रहा है या नहीं, उसी के चलते भी हम क्या कर रहे हैं, क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, या फिर बीच बीच में हम एक यूनिट खत्म हो गया, बच्चों की नॉलेज को एनहेंस करने के लिए फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस कर रहे हैं, या फिर एक महीने में इवैल्यूएशंस कर रहे हैं, या तीन महीने में इवैल्यूएशंस कर रहे हैं, छः महीने में इवैल्यूएशंस कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये कंटिन्यूटी को बता रहा है। अभी ये इंटीग्रल पार्ट बन गया है। ओके, और सीसी के चलते हम क्या कर पा रहे हैं, हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को ही इम्प्रूव कर रहे हैं, इसको बेटर कर रहे हैं, इसीलिए स्टूडेंट का अचीवमेंट लेवल भी इम्प्रूव होगा। इसके साथ साथ बच्चों में जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको भी हम डायग्नोज कर रहे हैं, उसी के चलते बच्चों को रेमेडियल दे रहे हैं। तो यहाँ पर इम्प्रूवमेंट ज़्यादा आएगा। सीसी के चलते टीचिंग लर्निंग प्रोसेस बेहतर हो रहा है, बच्चे बेहतर कर पा रहे हैं। ओके, इसीलिए CC is very very important in modern context. Okay, और सीसी के चलते हम क्वालिटी को भी बेटर कंट्रोल कर पाएंगे। जो स्टैंडर्ड हम सेट किए हुए हैं, इतने दूर तक पहुंचना है, इतने लेवल तक बच्चों को ले जाना है, उसी के आधार पे आप एजुकेशन को इम्पार्ट कर पाओगे। ओके, सीसी के चलते फिर हम लर्निंग इफेक्टिवनेस को जान पाते हैं, उसके साथ साथ एक बेटर लर्निंग एनवायरनमेंट को क्रिएट कर पाते हैं ताकि बच्चे बेहतर समझ पाए, बच्चे बेहतर आगे बढ़ पाए। ओके, और ये तो सबसे खास बात है, अभी सीसी के हिसाब से हम क्या कर पा रहे हैं, लर्निंग को हम लर्नर सेंटर बना पा रहे हैं, क्योंकि हमको किसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, लर्नर के ऊपर फोकस करना है, लर्निंग के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। तो जो स्कॉलास्टिक और नॉन स्कॉलास्टिक एरिया में इवैल्यूएशंस हो रहा है वो क्या है, उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। तो क्या है स्कॉलास्टिक एरिया ऑफ इवैल्यूएशंस, वो भी थोड़ा देख लेते हैं। अभी जो सीसी के हिसाब से हो रहा है, अभी ग्रेडिंग सिस्टम इंक्लूड हो गया है। ग्रेडिंग सिस्टम बच्चों के जो इवैल्यूएशंस हो रहे हैं, टोटल एकेडमिक ईयर को दो टर्म में डिवाइड किया गया है, जिसको कि हम कहते हैं समेटिव वन, समेटिव टू, दो असेसमेंट होते हैं टर्म्स एग्जाम। ओके, ये हो गया S A one, S A two, और बीच बीच में भी फॉर्मेटिव असेसमेंट होगा, जो कि चार फॉर्मेटिव असेसमेंट हो रहा है, फॉर्मेटिव असेसमेंट वन, टू, थ्री, फोर, यानी कि टोटल बच्चे सिक्स एग्जाम दे रहे हैं। और फॉर्मेटिव का फोर्टी परसेंट वेटेज रहता है और समेटिव का सिक्सटी परसेंट वेटेज रहता है। यानी कि बच्चे क्या कर रहे थे, जो पहले सिर्फ एनुअल के लिए पढ़ रहे थे, अभी क्या करेंगे, अभी फॉर्मेटिव के लिए भी पढ़ेंगे। फॉर्मेटिव असेसमेंट में भी बच्चे ज़्यादा इन्वॉल्व होंगे क्योंकि इसका भी वेटेज बहुत ही हाई है। ओके, तो पहला एफ ए वन हो जाएगा, फिर एफ ए टू हो जाएगा, फिर उसके बाद एस ए वन होगा, फिर एफ ए थ्री होगा, ओके, फिर एफ ए फोर होगा, उसके बाद एस ए टू होगा। ऐसा ही सिस्टम है अभी का। अभी जो आप देख रहे हो सिस्टम ऑफ इवैल्यूएशंस ऐसे ही चल रहा है। तो ये तो था इवैल्यूएशंस का पहला वीडियो, और उसके इर्द गिर्द कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं या फिर इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है असेसमेंट और इवैल्यूएशंस के ऊपर ये चारों स्टेटमेंट में से कौन सा राइट है, कौन सा राइट है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है असेसमेंट प्रोडक्ट है, इवैल्यूएशंस प्रोसेस है। इवैल्यूएशंस प्रोसेस नहीं है, इवैल्यूएशंस तो प्रोसेस नहीं है। ओके, इवालुएशंस क्या है? इवालुएशंस प्रोडक्ट है। इवालुएशंस प्रोडक्ट है, हम वैल्यू जजमेंट दे रहे हैं। After getting the result, result देखने के बाद ही हम वैल्यू जजमेंट देते हैं, इसीलिए प्रोसेस हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर देखो इवालुएशंस प्रोडक्ट है, ये राइट होने की संभावना है, प्रोसेस तो है ही नहीं, बोथ प्रोसेस नहीं होगा, तो ये होगा नहीं तो बी होगा। फिर यहाँ देख लो बोथ आर प्रोडक्ट ओरिएंटेड, लेकिन यहाँ पर देखो असेसमेंट, असेसमेंट प्रोडक्ट नहीं है, ये प्रोसेस है, प्रोसेस है, क्योंकि असेसमेंट में आप क्या कर रहे हो, असेसमेंट में इम्प्रूवमेंट करने की आप कोशिश कर रहे हो, आप फीडबैक दे रहे हो, आप बेटर करने की कोशिश कर रहे हो, आप लर्निंग प्रोसेस को और बेटर और एनहेंस करने की कोशिश कर रहे हो, तो ये प्रोसेस ओरिएंटेड है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ये, assessment is process oriented but evaluation is product oriented, तो बी होगा इसका राइट ऑप्शन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन 2018 का ही ये क्वेश्चन है, what are the properties on the basis of which scale of measurement. Scale of measurement का प्रॉपर्टीज पूछा जा रहा है। चार जो प्रॉपर्टीज होते हैं, चार बेसिक प्रॉपर्टीज जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। ओके, आइडेंटिटी होता है, मैग्नीट्यूड होता है, इक्वल इंटरवल होता है, वैल्यू ऑफ जीरो होता है। ये चारों के चारों इसके प्रॉपर्टीज है। ओके, बी नहीं होगा क्योंकि ऑर्डर रिलेशनशिप कह रहा है, नहीं है। आइडेंटिटी, मैग्नीट्यूड, रेशियो ऐसे नहीं होता। यहाँ पर ऑर्डर रिलेशनशिप कह रहा है, ये नहीं होता। ओके, तो ए ऑप्शन राइट होगा। आइडेंटिटी का मतलब यूनिक वैल्यू को बता रहा है, मैग्नीट्यूड का मतलब परिमाण यानी कि कौन ज़्यादा है कौन कम है, इसको ये सिग्निफाइज कर रहा है। इक्वल इंटरवल का मतलब किसी भी दो को हम लेंगे तो उसका डिस्टेंस और किसी दो के साथ इक्वल हो रहा है तो वो इक्वल इंटरवल बताएगा। यानी कि आप ऐसे सोच सकते हो कि 10 और 11 का आप डिफरेंस ले रहे हो, 21 और 22 का आप डिफरेंस ले रहे हो, दोनों का डिफरेंस सेम ही होगा, इसको कहा जाता है इक्वल इंटरवल। और value of zero, true value of zero रहेगा, यानी कि एब्सोल्यूट जीरो रहेगा। यहाँ पर आर्बिट्रेरी जीरो की बात किया नहीं जा रहा, यानी कि एब्सेंस का मतलब एब्सेंस ही होगा, नहीं है का मतलब नहीं है होगा, तो इसको कहा जा रहा है वैल्यू ऑफ जीरो। तो ये चार बेसिक प्रॉपर्टीज है स्केल ऑफ मेजरमेंट की। Okay, which scale of measurement is appropriate to be used for measuring achievement of secondary school? Achievement को मेजर कर रहा है इंग्लिश के जो हो गया, कोई भी विषय हो गया, आप अगर अचीवमेंट को मेजर कर रहे हो तो ये इंटरवल स्केल होगा, ये इंटरवल स्केल होगा, क्योंकि आप देखो नॉमिनल स्केल तो हो ही नहीं सकता, नॉमिनल में नंबर का मतलब नंबर है नहीं। ओके, यहाँ पर सिर्फ रैंकिंग की बात किया जाता है, रेशियो हो सकता है या फिर इंटरवल हो सकता है, लेकिन ये दोनों में से ये होगा, ये होगा, क्योंकि आप देखो इंग्लिश में कोई बंदा जीरो ला रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो जीरो का मतलब इंग्लिश कुछ भी पता नहीं है।
जीरो का मतलब कुछ उसको पता है लेकिन हमने जो क्वेश्चंस दिए थे वो क्वेश्चंस वो दे नहीं पाया, यही भाव है। तो यहाँ पर जीरो का मतलब जीरो नहीं है, यानी कि यहाँ पर जीरो का मतलब है कुछ उसको पता है लेकिन वो हम मेजर नहीं कर पाए हैं। तो ये हो गया क्या, आर्बिट्रेरी जीरो जहाँ प्रेजेंट होगा, कहाँ प्रेजेंट होगा, इंटरनल स्केल में प्रेजेंट होगा, इंटरवाल स्केल में वह प्रेजेंट होगा। तो ये होगा इसका राइट आंसर। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, which one of the following statement about types of test is not correct. Type of test के ऊपर कौन सा करेक्ट नहीं है। ओके, क्वेश्चन को अच्छे से समझो, यहाँ पर नॉट लिखा हुआ है, नॉट कौन सा नहीं है, टेस्ट के संबंध में कौन सा करेक्ट नहीं है बोल रहा है। एक नॉर्म रेफरेंस टेस्ट टीचर द्वारा यूज किया जा सकता है, किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, टीचर के द्वारा भी किया जा सकता है, नेशनल लेवल में भी किया जा सकता है, एनटीए जैसा करता है। आप स्कूल में भी नॉर्म रेफरेंस टेस्ट को यूज कर सकते हो। आपने एक क्लास में एग्ज़ाम किया, वहाँ पर जो जो फास्ट क्लास लाए हैं उनके ऊपर आपने कंपेयर कर दिया, कंपेयर करना ही तो नॉर्म रेफरेंस टेस्ट है ना। ओके, अचीवमेंट को आप कंपेयर कर रहे हो, ये हो सकता है। Standardize test can be modified by teacher, standardize test को कोई भी मॉडिफाई कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। ये हो गया सेकेंड ऑप्शन। ये test can be standardize and norm reference, standardize भी होगा, नॉर्म रेफरेंस भी होगा, सही है, हो सकता है। ये test can based and standardize and criterion reference, based भी हो सकता है, स्टैंडर्डाइज भी हो सकता है, क्राइटेरियन रेफरेंस भी हो सकता है, ये तीनों भी हो सकता है। लेकिन कौन सा हो नहीं सकता, स्टैंडर्डाइज टेस्ट को आप मॉडिफाई कर ही नहीं सकते। अगर स्टैंडर्डाइज को मॉडिफाई किया तो वो स्टैंडर्डाइज ही नहीं है, तो ये नॉट होगा, ये राइट होगा आपके लिए, तो ये होगा आपका रियल आंसर्स। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, a teacher intend to check his और हर स्टूडेंट मास्टरी। मास्टरी को ये जानना चाहता है, स्टूडेंट मास्टरी। मास्टरी किससे हम पता करते हैं, criterion reference test. Criterion reference test में हम मास्टरी को जानने की कोशिश करते हैं। नॉर्म में क्या करते हैं हम, कंपेयर करते हैं, कंपेयर करते हैं, कंपेयर, ओके, कंपेयर करते हैं। डायग्नोस्टिक में हम प्रॉब्लम को ढूँढने की कोशिश करते हैं। ओके, क्लिनिकल कोई होता नहीं है। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not the aim of continuous and comprehensive evaluations. Continuous and comprehensive evaluations का कौन सा एम नहीं है। ओके, यहाँ पर भी आप देखो नॉट लगा हुआ है, नॉट लगा हुआ है, यानी कि कौन सा एम नहीं है पूछ रहा है, नहीं है। ओके, डी एम्फासाइज मेमोराइजेशन, ये तो होता है, हम मेमोराइजेशन से क्या कर रहे हैं, मेमोराइजेशन से हम लेके अंडरस्टैंडिंग में बच्चों को ले जाना चाहते हैं, ये तो होता ही होता है। ओके, टीचर सेंटर्ड एक्टिविटी ये नहीं होता, अब स्टूडेंट सेंट्रिक एक्टिविटी के तरफ झुकाव रहता है। Okay, to make the process learner centre, ये लर्नर सेंटर तो होता ही है। To develop cognitive psychomotor affective skill of the student, overall development की ये बात करेगा, ये तीनों तो राइट है, लेकिन बी रॉन्ग है, तो बी होगा इसका राइट आंसर। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, which of the following type of test is most appropriate for admission into a professional programme. Admission करना है आपको, एडमिशन करना है तो आपको क्या जानना पड़ेगा, आपको एंट्री बिहेवियर जानना पड़ेगा, यानी कि आपको एप्टीट्यूड टेस्ट करना पड़ेगा। एप्टीट्यूड टेस्ट होगा इसका राइट आंसर। ओके, इसको कहा जाएगा प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस। प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस है ये, प्लेसमेंट इवैल्यूएशंस या फिर प्लेसमेंट असेसमेंट भी आप कह सकते हो। Okay, feedback is most essential. Feedback कहाँ पर होता है? फीडबैक होता है फॉर्मेटिव असेसमेंट में। और फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है? Assessment of learning, assessment of learning summative assessment है। Assessment as learning, assessment as learning ये, ये सेल्फ असेसमेंट है, सेल्फ असेसमेंट है। ओके, लेकिन ये ऑप्शन होगा आपका right option, assessment for learning. Assessment for learning, learning हो इसीलिए हम असेस कर रहे हैं, लर्निंग को इम्प्रूव करने के लिए, लर्निंग को बेटर करने के लिए, लर्निंग को एनहेंस करने के लिए, लर्निंग को बूस्ट करने के लिए, लर्नर को हम बेटर प्रोग्रेस के लिए फीडबैक देने के लिए जो असेसमेंट करते हैं वो है assessment for learning. Okay, for facilitating comprehensive assessment for learning a student portfolio should contain. Portfolio क्या कंटेंट करना चाहिए? पोर्टफोलियो तो हमने नहीं पढ़ा है, ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। लेकिन पोर्टफोलियो में होता क्या है, the written work of the student लिखा हुआ होता है, ये राइट है। Creative material prepare by student ये भी लिखा हुआ होता है। The performance of the student of the school cabinet ये भी लिखा हुआ होता है। पोर्टफोलियो में ज़्यादातर बच्चों की सारे अचीवमेंट को यहाँ पर लिखा हुआ होता है, तो ऑल द अबव हो जाएगा इसका राइट आंसर्स। ओके, ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, जो कि इवैल्यूएशंस के बहुत सारे टूल्स है, ये सारे कुछ वहां पर पढ़ेंगे। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, Leena is assessing deeply how well her lessons has achieve instructional objective. जो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव हमने फिक्स्ड किया था उसको कितना बेहतर से आप अचीव कर पा रहे हो, ये कौन सा असेसमेंट होगा? ओके, ये होगा डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशंस। फिर है इवैल्यूएशंस का मतलब क्या है, देखो कैसे सिंपल क्वेश्चंस आ रहे हैं। इवैल्यूएशंस का मतलब है value judgement, value judgement. Okay, evaluations को अगर मेजरमेंट के साथ मिक्स करोगे, मेजरमेंट के साथ, तो मेजरमेंट प्लस वैल्यू जजमेंट हो जाएगा। असेसमेंट के साथ मिक्स करोगे तो असेसमेंट प्लस वैल्यू जजमेंट हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं वैल्यू जजमेंट इसमें आएगा ही आएगा। ओके, तो evaluation meant for value judgement. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशंस का मतलब क्या है? Continuous and comprehensive, continuous and comprehensive evaluation सिर्फ कॉग्निटिव है नहीं है, सिर्फ इफेक्टिव है नहीं है, सिर्फ कॉग्निटिव इफेक्टिव है नहीं है, कॉग्निटिव भी है इफेक्टिव भी है, या फिर ये कॉग्निटिव नहीं है, ये होगा कोनेटिव होगा। कोनेटिव का मतलब क्या है? कोनेटिव का मतलब साइकोमोटर एस्पेक्ट, यानी कि ओवरऑल एस्पेक्ट को ये क्या करेगा, ओवरऑल एस्पेक्ट को ये इवालुएट करेगा। ओके, तो ये होगा आपका राइट आंसर्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, which of the following statement of test is not correct. Not correct, not वाला बहुत क्वेश्चंस आ रहा है, अच्छे से इसको याद करना है, नहीं तो आप भूल को राइट करके आ जाओगे और बाद में पछताओगे। अच्छे से क्वेश्चंस को पढ़ना है, नॉट वाले क्वेश्चंस बड़े ही कंफ्यूजिंग होते हैं। ओके, इस test can be standardise, test को हम स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं। ओके, स्टैंडर्डाइज किया जा सकता है, ये तो राइट है। A teacher can made a test, teacher test made कर सकते हैं, टीचर मेड टेस्ट होता है, ये भी राइट है। A standardise test can be modified by a teacher, standardise test को टीचर कभी भी मॉडिफाई कर नहीं सकता क्योंकि स्टैंडर्डाइज्ड है वो। A norm reference test can be used by teacher, teacher द्वारा यूज हो सकता है, ये 2018 में भी आया था। ओके, ये तीनों तो राइट है, कौन सा रॉन्ग हो गया? ये रॉन्ग हो गया, सी रॉन्ग हो गया। स्टैंडर्डाइज टेस्ट को टीचर मॉडिफाइड कर ही नहीं सकते, ये होगा नॉट वाला answers. Okay, on the basis of achievement test the teacher ranks the student. Teacher क्या कर रहा है? रैंक दे रहा है, रैंक दे रहा है। रैंक कहाँ होता है भाई? रैंक कहाँ होता है? नॉमिनल में क्या होता है? नेमिंग होता है, नेमिंग होता है। रैंक कहाँ होता है? रैंक होता है ऑर्डिनल में, रैंक होता है। ओके, रैंक होता है ऑर्डिनल स्केल में। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ये क्या है? ये रैंक है, ये रैंक है, ऑर्डिनल स्केल में आएगा। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, the famous statement when cook taste the soup it is called X X assessment and the people taste it it is called Y Y statement. तो यहाँ क्या पूछा जा रहा है? यहाँ पूछा जा रहा है दो प्रकार की असेसमेंट के बारे में। जब कुक, जब कुक खुद टेस्ट करेगा, खुद टेस्ट करेगा उसको क्या कहा जाएगा, और कुक का बना हुआ खाना जब पीपल टेस्ट करेंगे, पीपल जब टेस्ट करेंगे तो वो क्या करेंगे? फाइनल प्रोडक्ट बताएंगे, क्वालिटी बताएंगे कि क्या है, कैसा है, ये बताएंगे। तो ये क्या है? फाइनल प्रोडक्ट आता है किसमें? सोमेटिव में आता है। दूसरा वाला जो सोमेटिव है वही उत्तर होना चाहिए। देखो दूसरा वाला जो सोमेटिव है, दूसरा वाला फॉर्मेटिव नहीं है, प्रोग्नोस्टिक नहीं है, तो ये होगा इसका राइट आंसर्स। और पहला वाला भी फॉर्मेटिव ही होना चाहिए। फॉर्मेटिव में क्या होता है? फॉर्मेटिव में हम फीडबैक देते हैं। अगर कुक खुद टेस्ट करेगा तो वो पता कर पाएगा कि नमक कितना लगा है, मसाला कितना लगा है, कितना नहीं लगा है। वो खुद क्या कर पाएगा? खुद को सेल्फ असेसमेंट करेगा, खुद को फीडबैक दे पाएगा, बेटर इम्प्रूवमेंट के लिए सजेशंस भी दे पाएगा। अरे ऐसा हो गया है इसीलिए ऐसा टेस्ट लग रहा है, ऐसा होना चाहिए था। ये क्या है? ये फॉर्मेटिव असेसमेंट को समझा रहा है। ये बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट है एक साइकोलॉजिस्ट का। ओके, कौन से अमेंडमेंट एक्ट से सीसीई मैंडेटरी हो गया एलिमेंट्री स्कूल वालों के लिए? RTE act, RCI act, RBI act, RCFCE act, ये होगा इसका right answer. Right to children for free and compulsory education, right to children for free and compulsory education act, ये 2009 को बता रहा है।
एनटीए जो कंडक्ट करता है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये किसका एग्जाम्पल है? ये है नॉर्म रेफरेंस टेस्ट का। नॉर्म रेफरेंस यहाँ पर क्या होगा, जितने भी अचीवमेंट हुए होंगे जितने भी बंदों का, ये सारों का कंपेयर करके परसेंटाइल, परसेंटाइल में आपका रैंक दिया जाएगा। कंपैरिजन यहाँ पर हो रहा है, इसलिए ये नॉर्म रेफरेंस टेस्ट है। The only scale of measurement which has absolute zero, absolute zero highest scale में होता है, वो होता है ratio scale. Ratio scale interval में जीरो भी होता है, लेकिन यहाँ पर रहता है, और यहाँ पर रहता है आर्बिट्रारी जीरो, यानी कि जीरो का मतलब जीरो नहीं है। Okay, which is not an attitude scale. Attitude scale कौन सा नहीं है पूछा है। लिकर्ट स्केल होता है, थॉटसन स्केल होता है, गॉटमैन स्केल होता है, लेकिन वेरिएबल स्केल एटीट्यूड स्केल नहीं है। वेरिएबल स्केल चार होते हैं, हमने पढ़ा है। पहला था नोमिनल, दूसरा है ऑर्डिनल, तीसरा है इंटरवल और चौथा है रेशियो। ओके, तो ये वेरिएबल स्केल है, लेकिन ये तीनों के तीनों एटीट्यूड स्केल है, इसको भी अच्छे से याद करना है। ओके, तो यही था आज का वीडियो। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा इवैल्यूएशन के टूल्स के ऊपर आएगा। सो स्टे ट्यून, प्रैक्टिस करते रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you for watching, have a nice day.